सभी साथियों का बहुत स्वागत है। युग परिवर्तन में मुझे राव साहब ने कहा कि युग परिवर्तन पे हमारे यहाँ पे अभी कोई सेशन नहीं हुआ, ये टॉपिक पे अगर आप बोलें तो इसी से शुरुआत करते हैं। हमारी धरती पे सारी जो मूवमेंट्स होती हैं वो साइक्लिकल हैं, एक साइकिल में होती हैं। जैसे एक साल में पृथ्वी चक्कर लगाती है तो एक साइकिल होती है, मौसम बदलते हैं, युग परिवर्तन। इसी तरह अगर 12 साल में कुंभ मेला लगता है, जुपिटर और सन कुंभ राशि में आते हैं तो 12 साल में कुंभ का मेला लगता है। शनि 30 साल में चक्कर लगाता है। ऐसी अनेक साइकिल हैं, पूरा ब्रह्मांड उन साइकिल्स में चलता है। ऐसी एक साइकिल जो बहुत बड़ी है वो 26,000 साल की है। अब 26,000 की साइकिल की साइकिल का हमें अंदाज़ा नहीं लगता कि 26,000 साल पहले क्या हुआ होगा। हमारे इस 26,000 साल को समझने के लिए आप ऐसा समझें कि 5,100 साल पहले महाभारत हुई थी। उसकी हमें थोड़ी बहुत बातें पता हैं, कुछ मिक्स हैं, कुछ मैनिपुलेटेड हैं। उससे 2-3 हज़ार साल पहले रामायण हुई थी, 8-9 हज़ार साल का समय हो गया। लेकिन 26,000 साल पहले का कोई रिकॉर्ड नहीं है। जब कोई रिकॉर्ड नहीं होता तो हमें पता नहीं लगता कि उस समय क्या होता है, 26,000 साल में क्या रिपीट होता है, 26,000 की साइकिल कैसे काम करती है। जो अर्थ है हमारी, हम सब कहते हैं कि अर्थ टिल्टेड है 23 डिग्री पे। इसकी अभी जो डायरेक्शन है ये पोल स्टार की ओर है, नॉर्थ स्टार की ओर है। हर 26,000 साल में अर्थ दूसरी डायरेक्शन में टिल्ट हो जाती है। जब ऐसा होता है तो अर्थ पे इसके प्रभाव होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारी अर्थ अपनी एक्सिस पे भी घूमती है और ये टिल्ट भी होती है। जब ये नॉर्थ स्टार से वेगा की ओर हर बारह-तेरह हज़ार साल में ये, ये 26,000 की साइकिल में ऐसा होता है। जब इस साइकिल को हम देखते हैं, जैसे 24 घंटे का दिन और रात है तो रात से फिर दिन शुरू होता है। ऐसे ही इस साइकिल में जब 26,000 की साइकिल की साइकिल में हर 13,000 साल में पोल shift होते हैं धरती के ऊपर, और ये पोल shift अब हो रहे हैं, ये धरती पे हो रहा है। इसको मीडिया हाईलाइट नहीं करता, लेकिन अगर आप जरा भी रिसर्च करेंगे, अपनी इंडिविजुअल रिसर्च करेंगे, तो आपको पता लगेगा कि जो पोल है ये 40 माइल्स shift हो चुका है। जो एरोप्लेन है इनको नेविगेशन करने में दिक्कत आ रही है। अभी मेरा दोस्त है, वो समुद्र में उसकी अपनी करता है, एक्सपेडिशन के साथ करता है, ग्रुप के साथ, तो मैंने उससे पूछा कि क्या ये सही है, तो उसने कहा यस, जो पुराने कोऑर्डिनेट थे उसको नए कोऑर्डिनेट के हिसाब से हमको एडजस्ट करना पड़ता है अब, क्योंकि ये shift हो रहे हैं। और जो ये shift होते हैं ये पहले बहुत धीरे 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 होते हैं, और जो इस समय इसको जो डेटा मॉनिटर करते हैं ये वर्टिकल चेंज हो रहा है। ये परिवर्तन धरती पे हो रहा है और इस परिवर्तन का हम सबको आने वाले समय में प्रभाव पड़ेगा।
इसी परिवर्तन का एक और हिस्सा है, इसको प्रोसेशन ऑफ इक्विनॉक्स भी कहते हैं। ये 25,920 साल, वही 26,000 साल की जो साइकिल है, उस समय जब हमारी ये एक्सिस चेंज होती है तो जैसे 12 राशियां हैं, उन 12 राशियों में भी हम जो अर्थ मूव करती है, हर लगभग 2000 कुछ साल की जो साइकिल है उसके अर्थ के ऊपर प्रभाव पड़ते हैं। और अब हम एक्वेरियस में जा रहे हैं। इतने बड़े समय को कुछ 25,920 कहते हैं, कुछ 25,700 साल कहते हैं, कुछ 26,000 साल कहते हैं। राउंड फिगर में एग्जैक्ट नापना इसका मूवमेंट कब होगा थोड़ा कठिन था, तो ये 36 ईयर का उन्होंने टाइम फ्रेम बनाया। इस 36 ईयर के अंदर ये घटना जरूर होगी। 1994 से स्टार्ट होकर 2030 तक, 2030 तक। इसका बीच का जो मिड पॉइंट था वो 2012 था। इस 2012 को लोगों ने बहुत हाईलाइट किया, फिर बाद में कहा कि अरे कुछ नहीं हुआ। लोगों ने ऐसा माना कि माया कैलेंडर ख़त्म हो रहा है तो धरती पे शायद जीवन का ख़त्म हो जाए, प्रलय आ जाए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। धरती पे एक तरह की चेतना खत्म होके नई तरह की चेतना की शुरुआत होनी थी। यही consciousness shift है। ये shift का मिड पॉइंट 2012 था और वो जो 2012 के बाद ये घटना और तेज़ी से बढ़ रही है क्योंकि हम 2030 के आसपास जा रहे हैं। जैसे मेरे इंट्रोडक्शन में उन्होंने कहा कि 2008 परिवर्तन तो बहुत पहले से शुरुआत हो गए थे, 1994 से स्टार्ट हो गए थे। कुछ लोग उस समय रिसीव कर पाए, जो कुछ बाद में रिसीव कर पाए। मैंने 2008 में स्टार्ट किया और लास्ट 3 इयर्स में जो हैं, जब हम इस बेल्ट के जितना पास आते जा रहे हैं उतनी ये एनर्जीज हमारे ऊपर तेज़ी से काम कर रही हैं। इसलिए आप देखो कि इस समय कितने लोग इस विषय को जानने की कोशिश कर रहे हैं। ये परिवर्तन क्या प्रभाव डालते हैं इस बड़ी साइकिल में? हर 26,000 साल में जब ऐसी घटना होती है तो ब्रह्मांड की स्थिति इस तरह बदल जाती है कि ब्रह्मांड में एक सेंट्रल सन है। ये सब कुछ फ्रैक्टल है, यथा ब्रह्मा तथा पिंडे। ब्रह्मांड में जो कुछ है वही हमारे शरीर के अंदर है, फ्रैक्टल। छोटे से छोटा हम चले जाएंगे, हमारे शरीर के अंदर सेल है, अगर उसको हम माइक्रोस्कोप से बड़ा करके देखेंगे तो पूरा ब्रह्मांड दिखाई देगा। उसके अंदर एटम में चले जाएंगे, उसको अगर हम माइक्रोस्कोप से बड़ा करके देखें पूरा ब्रह्मांड, as it is, complete detail. सिर्फ जैसे एक बड़ी पिक्चर है और उसके पिक्सल उसके बहुत ज़्यादा हैं और जितनी छोटी होती जाएगी उसमें उसके पिक्सल कम होते जाएंगे, लेकिन सेम इन्फॉर्मेशन है। ऐसे ही हमारा सोलर सिस्टम है, सोलर सिस्टम के बाद गैलेक्सी है, ऐसी अनेक गैलेक्सियां हैं इस अनंत ब्रह्मांड में। हमारे सोलर सिस्टम का एक सन है, ऐसे ही इस गैलेक्सीज का एक सेंट्रल सन है। जब 26,000 साल में ऐसा होता है तो सारे प्लेनेट, सारी गैलेक्सी, सारे सोलर सिस्टम इस तरह अलाइंड हो जाते हैं कि वहाँ से जो, जो सेंट्रल सन से प्रकाश आता है, हमारा सन उस प्रकाश को रिफ्लेक्ट करके धरती पे जो प्रकाश भेजता है उससे हमारे अंदर एक awakening होती है। ये awakening शुरू हो रही है।
ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा, कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि ये थर्ड टाइम हो रहा है, और जब भी ये थर्ड टाइम होता है तो पूरा प्लैनेट असेंड कर जाता है। इससे पहले दो बार हुआ तो पूरा प्लैनेट असेंड नहीं कर पाया, कुछ लोग उस लाइट को एब्जॉर्ब कर पाए, मुक्त हो गए, लिबरेशन हुआ, लेकिन फिर एक तरह से रीस्टार्ट हुआ। उस रीस्टार्ट के बाद फिर छब्बीस हज़ार साल, फिर छब्बीस हज़ार रीस्टार्ट। जो थर्ड टाइम की जो ये साइकिल अब चल रही है, इसमें इतना बड़ा पोटेंशियल है कि पूरी अर्थ अब एक नए consciousness में shift हो जाएगी। अर्थ पे जो अभी तक की consciousness थी, ये consciousness खत्म होके एक नए एरा की शुरुआत होगी। यही consciousness shift है। और ये आने वाले समय में, चूँकि अब सिर्फ सात साल बचे हैं, तो एक्सेलरेट होगा। जो, जो लाइट आ रही है, ये लाइट हमें इस प्रकाश में हम देख पाएंगे कि किस तरह अर्थ एक गुलामी में थी। अर्थ का अगर आप जीवन देखो, कितने सारे लोग गरीबी की रेखा से जीत के लिए के नीचे जीते हैं और कितनी मिसरेबल लाइफ है। बड़े शहरों में इतना कंपटीशन है कि स्कूल में एडमिशन से लेने लेकर नौकरी पाकर एक जीवन आराम से जी पाएँ, पेंशन से हम पेंशन मिल जाए इतनी ताकि हम अपना अगर बीमारी, बुढ़ापे में कोई बीमारी आए तो इलाज करा पाएँ। इस तरह का जीवन है, बीमारी है, छोटी सी लाइफ है। और इस मिजरी में, ये एनोमली का हटने का समय आ गया है, क्योंकि consciousness अब shift होगी। और क्या-क्या होता है, जब ये प्रकाश सोलर सिस्टम से धीरे-धीरे हम जब पास आने लगे उस बेल्ट के से, तो प्रकाश आता है जिस दिन, उस दिन हमारे धरती की फ्रीक्वेंसी बदलती है। शुमान रेजोनेंस से इसको नापा जा सकता है, कुछ और भी पैरामीटर होंगे धरती की फ्रीक्वेंसी को नापने के। हमारे जो सेल्स हैं वो सेल एक्सपेंड होते हैं उस दिन में, जिस दिन कभी भी सोलर फ्लेयर आती हैं। ये शब्द भी शायद आपने पहले नहीं सुना था, रिसेंटली कुछ लोग जो एक्टिव हैं सुन रहे होंगे। जब मैं 2019 में मैंने बताना शुरू किया तब ये शब्द एकदम नया था। सोलर फ्लेयर वही है जिसको हमारा सन, हमारा सन जो सेंट्रल सन को रिफ्लेक्ट करके जब कभी वो एक एनर्जी की एक वेव भेजता है, वो सोलर फ्लेयर कहते हैं। अब न्यूज़ चैनल ने बताना शुरू कर दिया, उसकी डिफरेंट क्लासिफिकेशन है, एस क्लास की आ रही है, एम क्लास की आ रही है, और जिसको हम Event कहते हैं वो Event यही होगा कि एक बार जो ये फ्लेयर है ये इतनी बड़ी क्वांटिटी में आएगी कि सारा कुछ जो ह्यूमैनिटी है वो shift कर देगी, जो एनर्जी है वो एक बार आके shift कर देगी। और उससे पहले की जो एनर्जीज हैं, जो अब हो रहा है S class, M class and all these solar flares, ये ह्यूमैनिटी का प्लान इतना परफेक्ट है, divine प्लान, ये हमें तैयार कर रहा है। जिस दिन ये फ्लेयर आती है हमारा सेल एक्सपेंड होता है, उस लाइट को एब्जॉर्ब करता है, कुछ घंटे उस, उस एनर्जीज में रहता है, फिर ठीक हो जाती है। क्यों? क्योंकि हम अभी तैयार नहीं हैं उस shift के लिए जो बहुत बड़ा है हमारी बॉडी।
फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, spiritual, सारे जो इसके इम्प्रेशंस हैं, सारे स्तर पे तैयार होना है। उस तैयारी के लिए divine एनर्जीज भेज भेज के हमको तैयार कर रहा है, अब से लेकर Event के आने तक। जब ये एनर्जीज आती हैं तो जैसे डिटॉक्सिफिकेशन होता है, हमने कुछ लोग मान लो होम्योपैथी में ट्रीटमेंट कराते हैं तो कभी कोई बीमारी होती है, होम्योपैथिक दवाई लेते हैं तो वो बीमारी बढ़ जाती है, वो कहते हैं बीमारी निकल रही है, डिटॉक्स हो रहा है। फास्टिंग करते हैं, डिटॉक्स हो जाता है। आप इसको जब ये एनर्जीज आती हैं या इस समय का जो समय है अब से लेकर Event तक का, इसको डिटॉक्सिफिकेशन का समय मान मान सकते हैं। जो कुछ हमारे अंदर है वो निकल रहा है, सतह पे आ रहा है, सदियों से दबा हुआ था, नए के लिए जगह बना रहा है। ये प्रकाश, ये प्रकाश हमें तैयार कर रहा है कि जब एक असली सोलर फ्लेयर आए, जो Event जिसको हम कहते हैं, तो हम उस एनर्जी को धारण कर सकें। अगर, क्योंकि एनर्जी बहुत बड़ी है, उसके हमें छब्बीस हज़ार साल पहले क्या हुआ था पता नहीं है, लेकिन इसको धारण करने के लायक हम तैयार हो सकें, ये divine हमें तैयार कर रही है इसके लिए। पोल shift होते हैं कि नहीं, कुछ लोग लॉजिकल माइंड से हमेशा सुनना चाहते हैं, सबूत क्या है। सबूत मैंने ऐसा सुना है कि साइबेरिया में एक म्यूज़ियम है, वहाँ पे कुछ पुराने, जैसे उस समय मैमथ जानवर था, हाथी की तरह होता है, वहाँ पे जब ये आज से तेरह साल पहले, तेरह हज़ार साल पहले ये घटना घटी, तो वहाँ पे एक गर्म देश था। वहाँ पे उस हाथी के मुंह में जो घास मिली, जो अब नहीं होती क्योंकि बहुत ठंडा देश है, वहाँ पे बर्फ़ रहती है, तो वो घास नहीं हो सकती। और वो मैमथ वहाँ के म्यूज़ियम में है, कुछ लोग देख सकते हैं। मैंने ना वो म्यूज़ियम देखा है ना मुझे पता है, लेकिन मैंने ऐसा सुना है कि है। पोल shift होते हैं, इसके प्रूफ हैं, और जो लोग देखना चाहें हमारे चैनल पे गौर हरि जी ने पोल शिफ्टिंग पे विद साइंटिफिक एविडेंस और रेफरेंस के साथ वीडियो बनाई है, वो उसको देख सकते हैं। And same way solar flash के बारे में आप जानकारी देख सकते हैं, सुमन रेजोनेंस को की वेबसाइट अवेलेबल है, उसमें आप हर समय नाप सकते हैं कि सोलर सुमन रेजोनेंस इस समय क्या है। ये 7.83 हर्ट्ज रहती थी, अब काफ़ी 30 के अबव है, और कभी-कभी जब स्पाइक करती है, ये वो दिन होता है जिस दिन सोलर फ्लेयर आती हैं या धरती पे कोई और घटना होती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गवर्नमेंट्स भी, या छोड़ो, सेर्न जो है जहाँ पे स्विट्ज़रलैंड में जो जहाँ पे वो कोलाइडियल वो करा रहे हैं, लार्ज स्केल पे कोलाइड कराते हैं, जिसको लोग कहते हैं कि जिससे डायमेंशंस खुल सकती हैं और पोर्टल खुल सकते हैं, और वो एक रिस्की एक्सपेरिमेंट है जिसमें जहाँ पे उन्होंने हिग्स पार्टिकल या god पार्टिकल ढूंढा था, इस तरह के कोलिजन के हिसाब से जब कभी वो इसको स्टार्ट करते हैं तब भी सुमन रेजोनेंस बढ़ जाती है। इस बात का ये मतलब है बताने का कि शुमन रेजोनेंस है धरती की फ्रीक्वेंसी किसी भी तरीके से अगर वो अफेक्ट होती है, आर्टिफिशियल या divine, दोनों केस में शुमन रेजोनेंस पे असर पड़ता है। और कई बार जो गवर्नमेंट्स हैं ये 5G टावर हैं या किसी और तरीके से एक ऐसे समय भी रहे जो एनोमली है। फॉर एग्जांपल 7.83 हर्ट्ज ह्यूमन रेजोनेंस रहती है और जब कभी ह्यूमन रेजोनेंस बढ़ती है तो हमारे बॉडी में एक्सपेंशन होता है, हम एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, लेक, लेकिन ये थोड़ी देर के लिए होता है, कुछ घंटों के लिए वो हुआ और हमारी बॉडी दोबारा रेस्ट में आके उसको एब्जॉर्ब करती है। गवर्नमेंट्स कभी-कभी इस फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि उनके पास इंस्ट्रूमेंट है और टेक्नोलॉजी है, से कई दिनों तक 20 हर्ट्ज़ पे रखती हैं। ये एनोमली है, ये पुराना जो उसका रिकॉर्ड था तब ऐसे नहीं होता था, लेकिन जब से गवर्नमेंट के पास टेक्निक और टेक्नोलॉजीज आ गई हैं वो ऐसा कर सकती हैं। तब ह्यूमन जो है रहता तो हायर फ्रीक्वेंसी में है, लेकिन उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, थका रहता है, बीमार रहता है और शरीर में जो परिवर्तन होते हैं वो चेंज नहीं कर पाते, जबकि उसको थकान में लाते हैं। ह्यूमन रेजोनेंस में ऐसा भी होता है और इसके हमारे ऊपर प्रभाव होते हैं और यही consciousness shift है। लेकिन इस shift को रोकने के लिए एक और शक्ति भी काम करती है, जिसके बारे में अगर हम shift के बारे में बातें कर रहे हैं तो हमें उसके बारे में भी जानना है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कहें द्वापर युग में युग परिवर्तन हुआ था, भगवान आए, द्वापर युग खत्म हुआ और कलयुग की शुरुआत हुई। अगर उस, उस युग के बारे में हम बात करें और कौरवों की बात ना करें तो ये कहानी अधूरी है, है ना, उसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं बचेगी खाली अगर हम एक पक्ष की बात करें, धर्म और अधर्म के बीच में। इस युग परिवर्तन के इस दौर में भी सेम टू सेम है, धर्म और अधर्म। एक तरफ मानवता एक ऐसे स्तर पे जा सकती है और एक ऐसा चेतना का अनुभव कर सकती है जो उसने आज तक नहीं किया। दूसरी तरफ इसको रोकने की कोशिश की जाती है या की जा रही है उन लोगों के द्वारा जो अभी तक धरती पे ह्यूमैनिटी को कंट्रोल करते थे और वो एक तरह से ह्यूमैनिटी को अपना गुलाम रखना चाहते हैं। इसके बारे में जानना बहुत इंपॉर्टेंट है और क्योंकि नई लाइट में सब कुछ एक्सपोज होगा, Disclosure होंगे और वो एक्सपोज होंगे तभी नए के लिए जगह बनेगी। लेकिन उसको एक्सपोज होंगे तो किसके लिए एक्सपोज होंगे? ह्यूमैनिटी के लिए। ह्यूमैनिटी अगर एक्सेप्ट नहीं करेगी, डिनाइल कर देगी तो एक्सपोजर कैसे काम करेंगे? तो कुछ बातें अधर्म के बारे में, जैसे पिछले तीन साल में जो एक महामारी हुई, ये उस अधर्म का हिस्सा था। हम उस समय नहीं समझ पाए, डर गए, उन्होंने हमें मैनिपुलेट कर लिया, मीडिया के थ्रू कंट्रोल कर लिया और हमारे शरीर में कुछ लगाने की कोशिश की। इसको देखने के लिए जरा सा एक सिंपल पैरामीटर है, जरा सी आंखें खोलें। उसी समय दिल्ली में, दिल्ली बॉर्डर पे किसानों का आंदोलन चल रहा था, एक साल से ज़्यादा, एक से लेकर डेढ़ लाख तक किसान इतने सट के एक दूसरे से बैठे थे बिना हाइजीनिक कंडीशन के। अगर महामारी होती तो वहाँ क्यों नहीं हुई?
अगर आप ऐसे देखना शुरू करेंगे चीज़ों को, तब आप इस अधर्म को समझ पाएंगे। जब इस अधर्म को समझ पाएंगे तो इस अधर्म को रोकने की इच्छा पैदा होगी, धर्म के साथ जाने की इच्छा पैदा होगी। ये इस इसका एक हिस्सा है। आने वाले समय में दो बातें मैं सिर्फ खाली बताता हूँ, टॉपिक समय इतना ज़्यादा नहीं होगा। डिजिटल करेंसी ला रहे हैं और खाने पे कंट्रोल कर रहे हैं। तीन चीज़ों पे ये कंट्रोल चाहते हैं, स्वास्थ्य, भोजन और मनी। अगर इन तीनों पे कंट्रोल कर लेंगे तो ह्यूमैनिटी को किसी भी दिशा में हाँका जा सकता है। डिजिटल करेंसी पेमेंट करने का डिजिटल तरीका नहीं है जो हमें कन्वीनियंट लगता है, जैसे हम आसानी से पेमेंट कर सकते हैं, और ना ही ये गवर्नमेंट का वो एजेंडा है कि काले धन को रोकने के लिए। डिजिटल करेंसी सारी पेपर करेंसी को ख़त्म करके एक ऐसी करेंसी के फॉर्मेट जिस पे फुल कंट्रोल हो। कभी भी किसी से कह दिया जाए कि इस देश में आपदा है, फॉर एग्जांपल रूस और यूक्रेन में लड़ाई चल रही है, अगर यूक्रेन की गवर्नमेंट कहे कि हम हार रहे हैं, हमें अपने देश को बचाने के लिए आपकी जो करेंसी है उसका थर्टी परसेंट आप देश के लिए दे दो, तो आज से आपका थर्टी परसेंट कम हो गया तो कम हो जाएगा। सेम वे गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती है कि इस समय खाने की दिक्कत है, फूड प्रोडक्शन कम है, आप सिर्फ अपने आपके अकाउंट में दस करोड़ रुपए हैं तो भी आप खाने पे पाँच सौ रुपये पर डे खर्च कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, तो कंट्रोल हो जाएगा। कहीं गवर्नमेंट के अगेंस्ट डिमॉन्स्ट्रेशन है, आप जाएंगे तो वहाँ पे उस डिजिटल करेंसी से पेमेंट नहीं कर सकते, and so on. Digital currency एक कंट्रोल है। आने वाले समय में जब आप देखें कि गवर्नमेंट इसको प्रमोट कर रही है तो आप जानें कि एक एजेंडा है जो इम्प्लीमेंट हो रहा है। क्या हमारी गवर्नमेंट ख़राब है? नहीं, पूरी दुनिया की। पूरी दुनिया में एक गवर्नमेंट जिसने अब तक राज किया है, उस उसका दुष्परिणाम ये है कि एक परसेंट लोगों के पास एट्टी परसेंट वेल्थ है। इस दुनिया की जितनी भी कंप्लीट वेल्थ है वो वन परसेंट लोगों के पास संग्रहित है। इसलिए धरती पे इतनी गरीबी है, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। फाइव परसेंट लोगों के पास नाइन्टी फाइव परसेंट है और इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में नाइन लोगों के पास फिफ्टी परसेंट वेल्थ है। सिर्फ नाइन उद्योगपतियों के पास भारत की कंप्लीट वेल्थ का फिफ्टी परसेंट है। स्टेटिस्टिकली आप इसको देख सकते हैं। ये लोग नहीं चाहते कि इक्वेलिटी आए, ये लोग नहीं चाहते कि बराबरी आए, इसलिए फूड फूड पे कंट्रोल किस तरह शुरू किया है। बहुत बड़े बड़े ज़मीनों को ये खरीद रहे हैं बिल गेट, और खाने के लिए एडवर्टाइजमेंट शुरू कर दी है कि कीड़े खाओ, कीड़े बड़े न्यूट्रिशन हैं। और ये कहते हैं कि पार्लिया सॉरी इन्वायरमेंट पे बहुत ख़तरा है। गायों को न्यूजीलैंड में और बड़े बड़े देशों में गायें कितना डकार लेती हैं तो उससे कितना वातावरण को ख़राब होता है, ऐसी कमेटीज़ बैठा रहे हैं। अमेरिका में 30 जून को एक पेपर साइन किया है वहाँ की पार्लियामेंट ने कि सन से पार्ली दुनिया को ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, क्या हम सन की एनर्जीज को सैटेलाइट के थ्रू रोक सकते हैं? ये जानते हैं कि धरती पे क्या हो रहा है, ये जानते हैं कि सोलर फ्लेयर हमारे बेनिफिट के लिए आ रही है, ये इसको रोकना चाहते हैं, इस 2030 तक इसको किसी तरह स्टॉप करना चाहते हैं। तो अधर्म के बारे में थोड़ा सा जानना हमें मदद करेगा, इनके वैक्सीनेशन प्रोग्राम को समझने में हमें मदद करेगा। हम ज़्यादा हैं लेकिन हम बटे हुए हैं और मैनिपुलेशन और कंट्रोल इनके हाथ में है। तो थोड़ा सा इस shift के बारे में जानना, कौरव के प्लान को जानना, दुष्परिणाम को जानना और इस अधर्म में सबको अपना रोल डिसाइड करना। कौन shift करेगा धरती पे? अगर ये Event सबके लिए हो रहा है, प्रकाश तो सबके लिए बराबर आ रहा है, पोल shift भी सबके लिए होंगे। जो भी अपनी Freewill को एक्सरसाइज करेगा। Freewill का मतलब क्या है कि हमें कौरवों की ओर रहना है या पांडवों की ओर रहना है। जब पिछली बार द्वापर से कलयुग हुआ था तब भी सबके लिए चॉइस थी। कुछ लोगों ने, ज़्यादा लोगों ने ग्यारह अक्षौहिणी सेना कौरवों की थी, सात अक्षौहिणी पांडवों की थी और दोनों में जीत पांडवों की हुई। इस बार भी धर्म की जीत होगी, लेकिन चॉइस सबको एक्सरसाइज करनी है। कौरवों में, कौरवों का एक भाई आखिरी दिन युद्ध के समय पांडवों की सेना में चला गया था। सेम वे हमें ये एक्सरसाइज करने पड़ेंगे, ये ऑप्शन सबको एक्सरसाइज करने पड़ेंगे और ये ऑप्शन एक्सरसाइज करने के लिए हमें रिक्वायर्ड consciousness की ज़रूरत पड़ेगी। आने वाले समय में हमारी consciousness डिसाइड कर पाएगी कि हमें किस तरफ जाना है और तो हम जा सकते हैं। तो थोड़ा सा जानना हमें किस तरफ रहना है। अब shift अगर हो रहा है, सबके लिए हो रहा है, तो फिर होगा, हम क्या करें, हमारा कोई काम है या कि ये अपने आप जब divine हमसे करा लेगी। ये जो लाइट हमें डिटॉक्स कर रही है, आने वाले समय में जब इसकी इंटेंसिटी और बढ़ेगी तो हमारे अंदर जो कुछ भी है वो सतह पे आएगा। उस सतह पे आने में उसको हैंडल करने की क्षमता हमें चाहिए होगी। अगर हमारे अंदर ये मैप ऑफ consciousness है, इस मैप ऑफ consciousness में देखें नीचे के शर्म है, अपराध बोध है, दुख है, पुरानी कड़वाहट है, डर है, अनेक इच्छाएं हैं। और इच्छाएं खाली अमीर बनने की नहीं होती, स्वस्थ होने की इच्छा नहीं होती, इच्छा ये भी होती है कि उसने मेरे साथ गलत किया, उससे बदला लेना है, ऐसी इच्छाएं, पाकिस्तान को नीचा दिखाना है, सो ऑन। गुस्सा, अहंकार, अभिमान, ये सारे जलन, ये सब भी सतह पे आएंगे, क्योंकि ये डिटॉक्स होने हैं और कोई तरीका नहीं है। अगर आप इसको डिटॉक्स होने का अब से लेकर Event तक का जो समय है जिसमें ये सब कुछ सतह पे आना है, अगर आप इनके ऊपर काम नहीं करेंगे तो ये बहुत कठिन होगा। तो ये हमारा उस समय तक का ये हमारा जॉब है कि हम इसको तब तक के लिए अपने आप को तैयार करें, इनर वर्क करें, और ये इनर वर्क ही हमारा मेन जॉब है। तामसिक लोग कहते हैं कि ठीक है, जो होगा देखा जाएगा, जो सबके साथ हो रहा है वो हमारे साथ भी होगा। नहीं, जो इसको संभाल पाएगा वो उसके लिए ये ट्रांजिट स्मूथ होगा। और ये हम सब लोग जो भी थोड़े से जागरूक हो रहे हैं, ये हमारा काम है कि हम अपने इस स्मूथ ट्रांजिट को क्रिएट करें। आने वाले समय में मीडिया जब डर फैलाएगा तो इस तरह के डर बहुत फैलाए जाएंगे कि पोल shift हो रहे हैं, नेचुरली पोल shift हो रहे हैं, बहुत बड़ी घटना है और इस घटना का क्या परिणाम होगा मौसम के ऊपर, धरती के रहने वालों के ऊपर, हमें नहीं पता। लेकिन हम इसको, ये भी हमारी consciousness के अंदर है, पूरा ब्रह्मांड हमारी consciousness के अंदर है। अगर हमारी consciousness रेज हो जाएगी, हमारी फ्रीक्वेंसी रेज हो जाएगी, तो हम इसको स्मूथ कर सकते हैं। हमारे अंदर एक और बात, जो ये shift चल रहा है, इस shift का एक हिस्सा छब्बीस हज़ार साल में जो हमारा सोलर सिस्टम उस बेल्ट से गुजरता है जिसको फोटॉन बेल्ट कहते हैं। फोटॉन बेल्ट में हमारे थॉट्स मैनिफेस्टेशन बहुत ज़्यादा फास्ट होते हैं, सिंक्रोनिसिटी होती है। आप में से अनेक लोग एक्सपीरियंस कर रहे होंगे कि किसी पुराने दोस्त से जिससे दो साल से बात नहीं हुई, उसके बारे में सोचते हैं तो टेलीफोन की कॉल आ जाती है। ये फोटॉन बेल्ट के लक्षण हैं, हमारे थॉट्स मैनिफेस्टेशन के लक्षण हैं। जो लोग स्पेस में जाते हैं और उनको ट्रेंड किया जाता है, उनको उस तरह की फील्ड में लाया जाता है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कम होती है, वहाँ पे ऑटोमेटिक टेलीपैथिक कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाते हैं। उनकी थर्ड आई एक्टिवेशन स्टार्ट हो जाता है और एजिंग प्रोसेस स्लो हो जाता है। आने वाले समय में ये हम सबके साथ भी होगा। हमारी बॉडी नए युग के लिए तैयार होगी, उस नए युग के लिए नई consciousness ऑटोमेटिक प्रकट होगी। लेकिन सिर्फ हमें अपने आप को अपने आप को प्रकट होने देना है। अगर हम Freewill अपनी नहीं एक्सरसाइज करेंगे, हम पुराना ढर्रे पे जिएंगे, पुरानी मान्यताओं के साथ जिएंगे, तो ये प्रोसेस रुक रुक के होगा, झटके के साथ होगा। अगर हम तैयार होंगे, इसका खुले हृदय से स्वागत करेंगे, हम जानते हैं कि जो हो रहा है वो हमारे भले के लिए हो रहा है, तो ये जो shift है ये स्मूथ होगा हमारे लिए और मानवता के लिए। और इसलिए भी हमें काम करना है कि जो लास्ट टाइम होता है इस shift का, उसको ऑलवेज एंड टाइम मैडनेस होती है, क्योंकि सब कुछ एकदम से सतह पे आता है। तो उस एंड टाइम मैडनेस से बचने के लिए हमें अपना काम करना है, हम इसके लिए तैयार हों।
इस फोटोन बेल्ट में और हम क्या कर सकते हैं, जो अभी तक की consciousness है वो सेपरेशन के बेस थी। जो नया युग है वो वननेस है, वहाँ पे कॉपीराइट नहीं है, इसीलिए वहाँ पे इंफॉर्मेशन सबको बराबर shift की जाती है, कोई पेटेंट नहीं होता। वहाँ पे अमीरी और गरीबी इसीलिए नहीं है क्योंकि कोई संग्रह नहीं करता, वहाँ पे अबेंडेंस है। तो हम लेकिन अभी तक की हमारी जो consciousness थी वो सर्वाइवल मोड में थी। इस सर्वाइवल मोड से वननेस तक की जर्नी है। तो धीरे धीरे अपने हार्ट के ऊपर काम करना है हमें। हमारा हार्ट की जो सोच है वो सेपरेशन से हट के वननेस, सब एक हैं। जैसे हमारे शरीर में खरबों सेल, मेरे शरीर में खरबों सेल मिलके एक प्रवीण बना है, इस धरती पे जो आठ खरब लोग हैं उन सबसे मिलके धरती की एक माइंड है, यूनिवर्सल माइंड है। उसके थ्रू हम ये इंफॉर्मेशन एक्सेस करते हैं जो उस आकाशिक रिकॉर्ड में सारी इंफॉर्मेशन है, लेकिन वो इंफॉर्मेशन पिछली सदियों की है जिसमें अनेक युद्ध हुए हैं। First world war war, second world war, India और पाकिस्तान की लड़ाई, हमेशा ये जो पुरानी सभ्यता थी वो युद्ध से भरी हुई थी, डर से भरी हुई थी, चोरी, डकैती, रेप, ये रिप्लेस हो रही है नए से। जैसे जब ये आकाशिक रिकॉर्ड को सारे जानवर लोग एक्सेस कर सकते हैं, जानवरों को पता होता है कि कहाँ पे भोजन है, वो उस भोजन में चले जाते हैं। जो जानवर जिनकी सूंघने की क्षमता, देखने की क्षमता, कानों की क्षमता कम होती है, फॉर एग्जांपल भैंसे की, वो जंगल में जा रहा होता है और सामने शेर थोड़ी दूर पे अगर होता है तो वो अपने आप रुक जाता है और मुड़ जाता है, जबकि ना वो देख सकता है, ना सुन सकता है, ना सूंघ सकता है उतना अच्छा कि वहाँ पे शेर है। आकाशिक रिकॉर्ड उसको बताता है कि बचो। चूहों पे एक एक्सपेरिमेंट किया गया। चूहों के एक मनपसंद चीज़ है, वो चीज़ देखते ही चूहे भूखे होते हैं, भागते आते थे। चूहों को भूखा रखा और वो चीज़ उन्होंने उसको टांगी, वो भागता हुआ आया, जैसे ही उसने चीज़ को खाई उसको करंट लगा और वो मर गया। चूहों की सात जनरेशन ने उस चीज़ को नहीं खाया। कैसे पता? जिसने खाया वो तो मर चुका था, है ना। किसने ये इंफॉर्मेशन आने वाली जनरेशन को दी कि ये चीज़ डेंजरस है? आकाशिक रिकॉर्ड ने। आकाशिक रिकॉर्ड को जानवर एक्सेस करते हैं, ह्यूमन अनकॉन्शियसली एक्सेस करता है। तो जो डर की इंफॉर्मेशन वहाँ पे सेव है उसके थ्रू हम डर के अभी तक रिएक्शन करते थे। अब जो जागरूक लोग हैं, ये इनका काम है कि वननेस की इंफॉर्मेशन को स्प्रेड करें। आकाशिक रिकॉर्ड रिप्लेस हो रहा है। कोबरा का इंटरव्यू जिन्होंने पढ़ा है वो जानते हैं, मैं आपके चैनल में पहली बार आया हूँ। कोबरा का इंटरव्यू का शायद राव जी लिंक शेयर कर सकते हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं कि कैसे कैसे चेंजेस हो रहे हैं। जो ये ग्रिड है, जिस ग्रिड से हमारा माइंड का एक हिस्सा कॉन्शियस है, जैसे मैं हम लोग बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, एक सब कॉन्शियस है जिसमें हमारी एक्सेस होती है जब कभी हम meditation में जाते हैं या किसी और समय हिप्नोटिज्म में भी हमारी सबकॉन्शियस माइंड पे एक्सेस हो जाती है, और एक अनकॉन्शियस माइंड है। उस अनकॉन्शियस माइंड को ये अधर्मी लोग मैनेज कर सकते थे, इनके पास टेक्नोलॉजी थी, ये डिस्ट्रॉय हो रही है। टेक्नोलॉजी तो डिस्ट्रॉय हो रही है, लेकिन हमारा काम भी है कि जो कलेक्टिव माइंड है, इस कलेक्टिव माइंड में जो कलेक्टिव consciousness है उसको रिप्लेस करें। रूमी का ये कोट बड़ा अच्छा है कि अगर आपके हृदय में लाइट है तो आपको घर वापसी का रास्ता मिल जाएगा। ये हमारा घर नहीं है, यहाँ पे हम फंसे हुए हैं, क्योंकि अर्थ जो क्वारंटीन में है, जो shift है, इस shift का एक और लक्षण भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि धरती को जब इन्होंने देखा कि धरती के लोग बड़े सीधे हैं और ये किसी तरह गुलाम बन गए हैं किसी अधर्मी लोगों के, तो उन्होंने कहा कि गुलामी कैसे रोकी जाए। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, जो इस स्टेट है जिसको हम देवासुर संग्राम कहते थे, देव और असुर का संग्राम जो धरती के बाहर की डायमेंशन है वो लड़ती थी कि धरती के लोगों को कैसे मुक्त किया जाए। तो आखिरी में दोनों लगभग बराबर थी, तो सरेंडर कर दिया कि उन्होंने ये सिद्धांत दिया कि अब इसको एज इट इज़ छोड़ दो जैसे धरती की स्थिति है, ना देव इंटरफीन करेंगे ना असुर इंटरवीन करेंगे, इसको क्वारंटीन कर दो चारों ओर, इसके ना देव अंदर आ सकते हैं ना असुर अंदर आ सकते हैं। तो वो जो क्वारंटीन है, जो ये क्वारंटीन टूटेगी इस shift के बाद, हम अनंत ब्रह्मांड में ट्रैवल कर सकते हैं। और जब हम अनंत ब्रह्मांड में ट्रैवल करेंगे तो इसमें से कुछ लोग धरती पे किसी दूसरे ग्रहों से हैं, किसी दूसरे डायमेंशन से हैं, किसी दूसरी चेतना से आए हैं यहाँ के लोगों को हल, हेल्प करने के लिए, वो अपने घर वापसी का रास्ता पा पाएंगे। और पूरी ह्यूमैनिटी भी, ह्यूमैनिटी के अगर हृदय में प्रकाश है तो वो रास्ता ढूंढ लेगी। और हृदय प्रकाशवान इसलिए नहीं है क्योंकि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, इंडस्ट्रियल जो क्रांतियाँ हुई, औद्योगिक क्रांतियाँ फर्स्ट, सेकंड और अब इसको फोर्थ कहते हैं, इसमें हमारा माइंड एक्टिव कर दिया गया। हमारा स्कूलिंग सिस्टम ऐसा था कि हमारा माइंड एक्टिव है और हार्ट कमज़ोर हो गया है। इस पे हमें काम करना है। तो इनकी कई टीचिंग हैं, शॉर्ट में अब इससे ज़्यादा तो नहीं बात हो सकती। इन टीचिंग के ऊपर काम करें। क्षमा, हम विनम्रता, वीरता, एप्रिसिएशन, करुणा, करुणा के साथ कि पूरी मानव जाति के वो लोग, ना कि ईगो, देखो हम अमीर हैं, हमें इंफॉर्मेशन आ रही है, हम ये ध्यान करते हैं। कितने गरीब लोग हैं जिनके पास एक्सेस ही नहीं है इस इंफॉर्मेशन की। हैं तो हम सब एक ही, इस आठ खरब सेल में कुछ लोगों के पास इंफॉर्मेशन है तो बाकी भी तो हमारा हिस्सा है जिसके पास इंफॉर्मेशन नहीं है। उनके प्रति करुणा, अपने प्रति आभार कि हमें ये, हम एक ऐसे युग में पैदा हुए, कालखंड के उस हिस्से में पैदा हुए जिसमें हम एक ऐसी महान घटना का जो छब्बीस हज़ार साल बाद होती है उसका अनुभव करने का हमें मौका है।
अपने प्रति आभार और विद दिस ग्रेटिट्यूड हम जो है हमारी रियलिटी नई बदलेगी, नई अंडरस्टैंडिंग, पुरानी मान्यताओं को छोड़ने का साहस। क्यों? क्योंकि वो पुराना इस छब्बीस हजार साल के फेज के लिए अच्छा था। जो महाभारत की टीचिंग भगवान कृष्ण ने दी वो उस समय के लिए अच्छी थी। अब अगले पाँच हजार साल का जो समय बीता, इसके बाद का जो समय आ रहा है उसकी टीचिंग के लिए अंडरस्टैंडिंग, पुराने को छोड़ने का साहस, जो वीरता की यहाँ पे बात होती है, धर्म और अधर्म के बीच में धर्म की ओर खड़े रहने की वीरता, विनम्रता तो बहुत ज़रूरी है हम सबको, क्योंकि क्रिटिसाइज़ करने में परिवार में, दोस्त में, ऑफिस में, पड़ोसी को सबसे आगे, लेकिन उसकी अच्छाई देखने का जो हिस्सा है वो माइंड का वो हिस्सा डीएक्टिवेटेड है। जब ये हिस्सा डीएक्टिवेटेड है तो हम प्रेम का अनुभव नहीं कर पाते। आप लोगों को आश्चर्य होगा कि इस जो चार्ट में जो प्रेम है ये 500 की फ्रीक्वेंसी को बताया गया है। अगर आप सोचो, आप सब सोचते हो कि हम प्रेम करते हैं, बच्चों को प्रेम करते हैं, दोस्त को प्रेम करते हैं, अपने जानवर को प्रेम करते हैं, खेत को प्रेम करते हैं, ये वो प्रेम नहीं है। ये जब प्रेम आता है तब हार्ट खुलता है। और आप देखो इस प्रेम के बाद एनलाइटमेंट कितना पास है, 500 पे प्रेम है, 700 पे एनलाइटमेंट है। तो हमारी आधी से बहुत ज़्यादा जर्नी जब शुरू हो जाती है तो ये प्रेम प्रकट होता है। ये प्रेम ह्यूमैनिटी में प्रकट होगा तो वो अपने आप अपने ना तो अपने पड़ोसी को ना पड़ोसी देश को दुश्मन मान पाएगी, क्योंकि वो वननेस का अनुभव करेगी। लेकिन इसकी शुरुआत कैसे होगी? कोई तो शुरुआत करेगा। तो हम लोग जो सुन रहे हैं, हम अपने हृदय पे काम करें, और अगर यौगिक तरीके से करते हैं, ध्यान वगैरह करते हैं जो लोग, उससे भी हार्ट चक्र ओपन होता है। हार्ट चक्र पे ध्यान दें, हार्ट चक्र को ओपन करें, और इस फोटोन बेल्ट में जिसमें हम गुजर रहे से गुजर रहे हैं सोलर सिस्टम, बीज डालें कि हम नए युग का हिस्सा बने। तो ये आपके लिए होगा। और एक काम सब कर सकते हैं, हर रात को सोते वक्त ये इमेजिन करें, जितना भी आप अच्छा सोच सकते हैं वो उस युग के लिए कम है, वो ऑल टुगेदर डिफरेंट डायमेंशन है। मैं युग परिवर्तन सिर्फ मैं इसलिए कहता हूँ कि अगर मैं कहूँगा कि आयाम परिवर्तन है तो ये शब्द लोगों के लिए नया हो जाएगा, लेकिन ये चेतना का नया आयाम है, युग नहीं है। सतयुग, द्वापर, त्रेता, कलयुग इस थर्ड डायमेंशन के ही हिस्से थे, इनके बियॉन्ड की बात हो रही है, जिसको शायद हमारे शास्त्रों में लोक कहा गया हो कि नीचे सात लोग हैं, भूर्भुवा स्वाहा, ऊपर के सात लोग हैं। नेक्स्ट लोक की चेतना, चेतना के लिए हम तैयार हो रहे हैं। तो ये हमारी जितनी हमारी सोच है उसके बियॉन्ड की डायमेंशन है, लेकिन फिर भी जितना हम अच्छा सोच सकते हैं वो युग क्रिएट हो रहा है, हम उस युग का हिस्सा हैं। ये सोच के साथ हम इस ट्रांजिट के लिए तैयार हो सकते हैं, अपने आप को तैयार कर सकते हैं। ऑलमोस्ट फोर्टी मिनट होने जा रहे हैं, तो कुछ लोग, आप लोग के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, समय को हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। मैंने सिर्फ एक,
कंटिन्यू कीजिए सर।
हाँ जी,
और पाँच मिनट का meditation भी करवाइएगा सर, दो पॉइंट वाला या चक्रास का।
ओके, यस, तो आपने meditation, good, आपने meditation की रिक्वेस्ट की है, Yes, तो एक meditation बहुत इफेक्टिव है जो हमें, जैसे हमारे शरीर में अभी तक सात चक्रों की जरूरत थी, हम कहते थे कि जब हमारी एनर्जी, अ, सहस्रार चक्र तक पहुँच जाती है हमारी प्राणिक एनर्जी, तो हम मुक्त हो जाते हैं, नेक्स्ट डायमेंशन के लिए हो जाते हैं।
उसके बाद if you have time we continue after one hour, we continue the question and answer sir. Yes sir. Yes sir.
लेकिन उस युग की शुरुआत ही मूल, जो हमारा सहस्रार है वो उस युग का मूलाधार है, तो वहाँ भी डिफरेंट डायमेंशंस के लोग हैं। तो ये meditation बहुत इफेक्टिव है, ये हमारे अंदर बीज डालता है और इसके बियॉन्ड का जो चक्र है उसको एक्टिवेट करता है। और बहुत छोटा सेवन मिनट का meditation है, तो ये सब हम मिल के करते हैं। और अगर आप लोगों के पास meditation करते हैं, कोई टेक्निक ना हो, तो मेरे चैनल पे एक सारे चक्रों को बैलेंस करना और सोल स्टार चक्र को एक्टिवेट करने का meditation पड़ा हुआ है, उसका रेगुलर अभ्यास कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे शरीर में जो चेंजेस होंगे आने वाले समय में, उसमें एक चेंजेस होगा, हमारा DNA एक्टिवेट होगा नए युग के लिए। उसका भी meditation मेरे चैनल में पड़ा हुआ है, लेकिन उसको करने से पहले तीन चार meditation करना अच्छा है। पुरानी मेमोरी को रिलीज़ करने का एक meditation है, पहले वो करें। फिर ये जो प्लांट आपने आज जो सीड किया है प्लांट करने का, इसको करा, और फिर आप DNA एक्टिवेशन का वीडियो कर, वो वाला भी कर सकते हैं। तो वो एक ही बार करना है, और जो रेगुलर प्रैक्टिस है वो सारे चक्रों को बैलेंस करने वाली है। तो इसके साथ हम स्टार्ट कर सकते हैं क्वेश्चन, जो भी आपके डाउट हों, क्वेरीज हों।
So this are rectified and आपसे इवन ये भी सुनना है सर, अभी five, five D means fifth dimension है कि फिफ्थ डेंसिटी, ये दोनों का रा का सब्जेक्ट का इसका, अ, थोड़ा कंफ्यूजन है लोगों को, वो भी आपसे सुनना है।
यस यस,
और ऑलरेडी अभी आज का मैं आज को आपको भी मैं, मैंने फॉरवर्ड किया था, मैं news, latest news solar flash next year 25 में ही स्टार्ट हो रहा है करके, ऑलरेडी साइंटिस्ट का ये न्यूज है। सो अब इनका 30 के बाद हम आप बोले थे, लेकिन अभी it is coming forward I think sir. ये सब के बारे में भी आपसे जानना है। और
तो let start with one by one. तो पहला क्वेश्चन आपका सबसे पहले क्या था?
डेंसिटी और डायमेंशन।
डेंसिटी, यस। तो क्योंकि दोनों में डी आता है, डायमेंशन और डेंसिटी में, तो कंफ्यूजन हो जाता है कि कहीं तो डी की बात हो रही है, कहीं फोर डी, कहीं 5D। जब हम डेंसिटी की टर्म्स में कहते हैं तो जो फिफ्थ डायमेंशन और फोर्थ डेंसिटी ये एक ही बात है, अगर डेंसिटी के टर्म में कहें तो। रा ने डेंसिटी के बारे में बोला है, और अदरवाइज हम फिफ्थ डायमेंशन कहते हैं। क्यों हम फिफ्थ कहते हैं? क्योंकि थर्ड डायमेंशन ये अभी है जिसमें हम, अगर हम चेतना को तीन तरह से डिवाइड करें, जो मिनरल्स, मटेरियल, क्रिस्टल्स, ये सारे फर्स्ट डेंसिटी है। पेड़ पौधे जानवर सेकंड डेंसिटी है, ह्यूमन थर्ड डेंसिटी है। और हम फिफ्थ में जा रहे हैं तो फोर्थ कहाँ गई? फोर्थ वो डेंसिटी है क्योंकि अर्थ क्वारंटीन में है, अर्थ से कोई मुक्त नहीं हो पाता, रिसाइकिल होकर उसको अर्थ में आना पड़ता है। तो जो सूक्ष्म स्थिति में जब आत्मा होती है तो वो फोर्थ डेंसिटी है, फोर्थ डायमेंशन है। इसीलिए थर्ड और फोर्थ डायमेंशन मिलके हम इसके पार जा रहे हैं फिफ्थ में। अब हम रिसाइकिल नहीं होंगे, अर्थ पे दोबारा नहीं आएँगे। इसीलिए जब हम डायमेंशन कहते हैं तो हम फिफ्थ डायमेंशन और फोर्थ डेंसिटी एक ही बात है। और सेकंड आपने कहा कि आप साइंटिस्ट भी इसको कहना शुरू कर दिया 2025 में सोलर फ्लैश आएगी, या ये साइंटिस्ट मीडिया इनके कंट्रोल में है तो ये नहीं पता होता है कि किस नीयत से कह रहे हैं, डर फैलाने के लिए कर रहे हैं या इन्हें जो मैंने डिजिटल करेंसी की बात की है, साइबर अटैक्स और डिजिटल करेंसी को लाने के लिए साइबर अटैक करना, उसके लिए भूमिका बनाना कि सोलर फ्लैश से ये सारा जो इंटरनेट का सिस्टम है करप्ट हो गया, ये भी एक इनके एजेंडा का हिस्सा है। तो उनकी बातों को सुने लेकिन अपनी चेतना को खोल के रखें। ऐसे ही आने वाले समय में ये कहेंगे, जैसे झूठी बीमारी फैलाई थी कि धरती के ऊपर अटैक हो गया, बाहर के ग्रह से आ गए, ET आ गए, बहुत खतरनाक हैं, सारी दुनिया के देश एक हो जाएँ, ये फेक एलियन इन्वेजन है। तो ये भी आने वाले समय में होगा, तो भी थोड़ा सा अपनी आँखें खोल के सुनना है बस, राइट?
Right sir, right right sir. ये अब युग परिवर्तन में नेगेटिव फोर्सेस भी बढ़ेगा और हम सब लोग अपग्रेड होंगे सर, उसमें धरती अपग्रेड हो रहा है ना सर, तो सब लोग जाएँगे।
सब लोग अपग्रेड होंगे, सबकी Freewill है, सिर्फ अगर वो Freewill एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो सब लोग अपग्रेड होंगे। जो सारी टाइमलाइन है, एक टाइमलाइन ऐसी है कि मान लो वो असेंड कर रही है, दूसरी टाइमलाइन ऐसी है कि ह्यूमैनिटी को कंट्रोल किया जा सके, चिप, जो चिप का एजेंडा आप लोग जानते होंगे, ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, और बीमारी और कंट्रोल करके ये सारी टाइमलाइन एक साथ मर्ज हो जाएँगी और ये मर्ज होके एक टाइमलाइन होगी। वो टाइमलाइन भी अगेन फिर कई भागों में बढ़ जाएँगी। कुछ लोग सिक्स डेंसिटी से जो अर्थ पे हैं वो वापस चले जाएँगे अपनी डेंसिटी में, कुछ फिफ्थ में जर्नी कंटिन्यू करेंगे, और कुछ जिन्होंने Freewill अपनी एक्सरसाइज नहीं की है वो कहीं और shift हो जाएँगे। अनंत ब्रह्मांड है।
आत्मवंदन मास्टर, अ, मेरा क्वेश्चन यही था, अ, कि जैसे आपने ऑलरेडी पूछ लिया कि, अ, is, uh, are everybody going to, uh, you know, uh, go with the shift और लाइक, uh, अगर जाना है दूसरे लोग तो उनको मतलब कैसे मदद करना। आपने बोला कि we have to work on our heart chakra to open up, so the love which we are showing, you have told that ये लव काफी नहीं है, so if you can give us more you know elaborated in that.
Yeah, in that case, the only elaboration is that we have to work upon ourselves to raise the frequency. Frequency क्या होती है? फॉर एग्जाम्पल, जो पानी है, जब पानी लो फ्रीक्वेंसी, हर चीज की फ्रीक्वेंसी है, जब फ्रीक्वेंसी लो होती है तो वो सॉलिड फॉर्म हो जाती है, जैसे पानी बर्फ, उसके बाद पानी, और अगर और फ्रीक्वेंसी हाई हो जाए तो पानी गैस हो जाता है, इवापोरेट हो जाता है। बर्फ और बर्फ आपस में नहीं मिल पाते, वो दोनों अपने आप को सॉलिड मानते हैं, अलग रहते हैं। पानी पानी में मिल जाता है, लेकिन अगर आप रुद्रप्रयाग या कर्णप्रयाग में देखें जहां पे दो स्ट्रीम आके मिलती हैं, काफी देर तक दोनों में दिखाई देता है संगम में भी कि अलग-अलग कलर है, फिर काफी दूर जाके मिलता है। और जो गैस है वो इमीडिएटली मर्ज हो जाती है। तो जब हम अपनी फ्रीक्वेंसी रेज करेंगे, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी में पहुंच जाएंगे, तो ये सेपरेशन अपने आप खत्म हो जाएगा। और लेकिन हम लोअर फ्रीक्वेंसी में हैं, मैं, मेरा धर्म, पड़ोसी देश, वो तो हम, हम आपस में लड़ाई करते हैं। तो ये इलेबोरेट करने का तरीका है कि हम अपनी फ्रीक्वेंसी को रेज करके वननेस को समझ पाए। Okay Lalita ji,
One more question, sir. One more question is, like आपने बोला कि, uh, बहुत सारे चिप, uh, is been installed, तो like now there, uh, vaccinations, बहुत सारे लोगों को वैक्सीनेशन हुआ during the COVID period. Moreover, now when the kids are born, earlier days बहुत सारे छु-, कम, uh, इंजेक्शंस होते थे बेबीज के लिए, but now we don't know what it is, but all are based on UK and US. So are they been already, you know, under their, uh, the black energy के साथ उनके कंट्रोल में है?
ने ऐसा बताया कि सारे वैक्सीनेशन जो है इसी डार्क एनर्जी का हिस्सा है सारे, और उसमें तो जो एमआरएनए वाला हिस्सा था वो बहुत डेंजरस था। इस टेक्नोलॉजी की आज तक परमिशन नहीं दी गई, और इस परमिशन को लेने के लिए उन्होंने इतना बड़ा डर फैलाया ताकि इमरजेंसी परमिशन ली और सारे आने वाली वैक्सीनेशन उसको रोल्ड आउट कर रहे हैं। ये तो डार्क के लिए बैड न्यूज है आप लोगों के लिए। और गुड न्यूज ये है कि कोबरा ने कहा कि जो नैनो पार्टिकल की टेक्नोलॉजी दी का इनको एश्योरेंस था डार्क की वजह से, वो टेक्नोलॉजी डिस्ट्रॉय कर दी गई है। इट मीन्स कि जो लोगों ने अज्ञानता में या डर के या दुर्भाग्य से ले ली या उनको फोर्स किया गया, वो जानते थे कि गलत है तब भी लेनी पड़ी, उस टेक्नोलॉजी से कंट्रोल करने का जो मैकेनिज्म है वो डिस्ट्रॉय कर दिया गया है।
Okay.
लेकिन आने वाले समय में धर्म और अधर्म के बीच में आपको चुनना पड़ेगा। आप चुपचाप रहोगे, शांत रहोगे, गवर्नमेंट मनमानी करेगी या आवाज उठाएंगे, ये चॉइस सबके सामने आएगी।
My question is, sir, कि अभी जो बेबीज बॉर्न होते हैं, because I have a grandchild, that is why I'm more worried about, like, वैसे बहुत सारे बच्चों को तो, <laughs> तो उनको तो डॉक्टर्स बोलते हैं कि there is vaccination in every 1 month and 2 months, so are these are going to impact under the, uh, तो लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए?
Yeah, naturally you are worried. Yes. मुझे यस, देखिए, देखिए लेना नहीं चाहिए।
लेकिन अब आपके, आपको आश्चर्य होगा, मैं जर्मनी में रहता हूँ और पूरी दुनिया में जब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ते हैं, एक इंटरनेशनल डेटा डेटाबेस है, international classification of disease ISD. Website में जाके आप देख सकते हो, जर्मनी में या शायद पूरी दुनिया में होगा, जर्मनी में एक नया कोड न्यू इन्वेंट किया गया, U eleven point nine, U unidentified eleven point nine. ये कोड उनके लिए है जिन्होंने कोविड की वैक्सीनेशन नहीं लगवाई। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आज जर्मनी में किसी डॉक्टर के पास जाऊंगा, वो मुझसे पहला क्वेश्चन पूछेगा कि मैंने वैक्सीनेशन ली या नहीं, मैं कहूंगा नहीं, तो वो इमीडिएटली जो, जो वो प्रोटोकॉल है उसमें वो नोट करेगा डिसीज यू इलेवन पॉइंट नाइन, मीन्स कि जो लोग, जो लोग स्वस्थ हैं, जो ईश्वर की तरह हैं, जिन्होंने अपने शरीर में जहर नहीं लगाया, वो इनकी नज़रों में बीमार लोग हैं। तो आने वाले समय में इस एजेंडा को कौन रोकेगा? अगर हम चुप रहेंगे, भेड़ बकरियों की तरह सहते रहेंगे, तो ये और मनमानी करेंगे। हम अपनी आवाज उठाएं, हम जानें, अपने एमपी, एमएलए सबको बताएं कि हम जान चुके हैं। स्कूलों में कोशिश करें, नौ साल से ग्यारह साल की बच्चियों को सर्विक्स कैंसर के नाम पे वैक्सीनेशन का प्लान है। गवर्नमेंट कहती है हम हेल्थ को उन्होंने एजुकेशन से जोड़ दिया है। तो जब आप ये प्लान को जानते हैं और आपकी अभी आपका ग्रैंड चिल्ड्रन छोटा है तो आपको बेबी की चिंता है, जब वो कभी नौ साल का होगा, जिनके नौ साल के बेटे, बे, बेटे बेटियां हैं, वो उनको भी क्वेश्चन स्कूल में क्लियरली प्रिंसिपल को कहना पड़ेगा हमें नहीं चाहिए। हम रिस्क जानते हैं या, और रिस्क कैसे फैलाते हैं, झूठ कैसे बोलते हैं। हर चार में से एक लेडीज को सर्विक्स कैंसर का खतरा है। आप में से सब लोग, मैं समझता हूं एवरेज दो हज़ार औरतों को जानते होंगे डे टू डे लाइफ में, रिश्तेदार, पड़ोसी। दो हज़ार औरतों को अगर आप जानते हैं, उसमें से कितनी औरतों को सर्विक्स कैंसर हुआ है? एक को भी नहीं। इतनी आंखें तो खुद खोलनी पड़ेंगी कि अगर एक लाख लोग दिल्ली बॉर्डर पे बैठे हैं, महामारी झूठी है, ऐसे ही दो हज़ार लोगों में को में से एक को भी नहीं हुआ, तो ये जब ये झूठ कहेंगे कि हर चार में से एक को होता है, तो आप, आप जागरूक होंगे। आप कहेंगे हम इस रिस्क को जानते हैं, हम अपने हेल्थ को अपने हाथ में लेंगे, हमें नहीं चाहिए। नहीं चाहेंगे तो इनका प्लान फेल हो जाएगा। और ऐसे ही बेबी के केस में मैंने ऐसा सुना है, मैं तो इंडिया के बाहर हूं, पहले महीने में बेबी को तेईस वैक्सीनेशन प्रिस्क्राइब कर दी है। एक बेबी जो पैदा हुआ तीस दिन के अंडर तेईस उसको वैक्सीनेशन। तो ये डिसाइड आपको करना है, डरना है, प्राकृतिक तरीके से रहना है, धर्म की ओर रहना है, या रोबोट की तरह स्वास्थ्य पे किसी और का कंट्रोल हो। इससे पहले जिनको जब तेईस वैक्सीन नहीं लगती थी तो क्या हुआ? क्या ह्यूमैनिटी खत्म हो गई? नहीं। डर, इस डर को आप समझेंगे।
चॉइस आपकी है, Freewill, जो Freewill शब्द है वो इसीलिए Freewill शब्द यूज होता है। आप ये आशा करें कि मेरा युद्ध कोई और लड़े, नहीं हो पाएगा। हर एक जो ये Freewill की बात है, ये यही Freewill की बात है। उस डायमेंशन में डर नहीं है, उस डायमेंशन में प्रेम और एकता है। तो अगर आप डरते रहो कि गवर्नमेंट हमें डरा रही है, गवर्नमेंट कहती है कि हमें नौकरी नहीं करने देंगे, स्कूल में एडमिशन नहीं मिलेगा, तो हम क्या करें? अपने डर पे विजय पाएं, बात करें और डिसीजन लें। डिसीजन आपका है, हमेशा आपका रहेगा।
जी sir, problem.
One last question sir, I know बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं। अ, जो अ, अभी जो हमारे बच्चे हैं, like my son and my daughter, they may not, वो लोग सम, समझेंगे नहीं और मानेंगे भी नहीं।
आपसे सम, वो आपकी बात नहीं समझ रहे।
तो
ये क्वेश्चन देखिए बहुत कॉमन आता है। हर एक की जो विल है वो इंडिविजुअल है। ये Event कलेक्टिव भी है और इंडिविजुअल भी है, और आप उनको फोर्स नहीं कर सकते और नहीं करना चाहिए। उसकी किसी की भी Freewill में इंटरफियर करने का हमें कोई अधिकार नहीं है। और बेसिकली ये कंट्रोल का हिस्सा है। जैसे हमारी गवर्नमेंट नियंत्रण करती है और वो कहती है कि आपके लिए वैक्सीनेशन अच्छी है, हम आपको बता रहे हैं अच्छी है और हम आपको लगवा के मानेंगे। इस बिल्कुल ऐसे ही आप कर रहे हो कि आप अपनी ग्रैंड चाइल्ड, अपने बेटे बेटी को कहते हो हमें पता है कि ये खराब है और हम आपको बता रहे हैं आपको नहीं करना चाहिए। उनकी Freewill है, जैसा वो चीज समझें, क्योंकि उनकी आत्मा का एक प्लान है। बस आपको एक बार बताना जरूरी है सॉफ्ट तरीके से। अगर वो आपकी सलाह माने, कोई प्रूफ माने तो प्रूफ उनको दीजिए। पढ़े लिखे लोग होंगे, प्रूफ लॉजिकल होंगे, आपके साथ जुड़े होंगे तो वो मान जाएंगे, लेकिन नहीं तो अपनी सोल का प्लान इंप्लीमेंट करेंगे।
थैंक यू।
सर यही है, हमको भगवत गीता पढ़ के है ना, गलत तरीके से हम हम उसका मीनिंग लेके पवित्राणाय साधूनां विनाशाय दुष्कृतम। सो अभी भी कल्कि भगवान आएगा हमें रक्षा करेंगे करके हम उठने के लिए कोशिश भी नहीं करते हैं, कल्कि भगवान के इंतजार करते रहते हैं।
यस, अच्छा हुआ राव साहब ने ये बात कही, मैं थोड़ा सा इस वाले बोलना चाहूंगा। जब धर्मों का मैनिपुलेशन हुआ उसी डार्क एनर्जी के थ्रू, तो उसने एक बीज पूरी मानवता पे डाल दिया कि कोई और आके तुम्हारी रक्षा करेगा।
सर।
उनके इंटरप्रिटेशन हमने गलत कर दिए। भगवान ने कहा कि जब जब भी धर्म की ग्लानि होगी तो धर्म की स्थापना होगी, धर्म की स्थापना होगी, लेकिन कौन करेगा? भगवान ने तो कहा मैं अस्त्र नहीं उठाऊंगा। क्लियर मीनिंग है कि आपको अपनी लड़ाई स्वयं करनी पड़ेगी। और जो उसका मैनिपुलेशन का हिस्सा है, ईसाई कहते हैं कि जीसस क्राइस्ट दोबारा आएंगे, इस्लाम कहता है कि तेरहवें नबी डिसअपियर हो गए हैं, वो दोबारा आएंगे तो हमें बचाएंगे, हिंदू कल्कि अवतार का वेट कर रहे हैं, और बुद्ध धर्म मैत्रेयी बुद्धा का। ये मानवता को कंट्रोल करने के लिए कि वो कभी भी ना जागे, वो हमेशा इंतजार करती रहे किसी एक divine बीइंग का जो आके उन्हें बचाएगा। नहीं, हम हमारी consciousness जो हमारी रियलिटी क्रिएट कर रही है इस परिवर्तन में हम जागेंगे तभी बचेगा।
और हर एक को चॉइस है, Freewill है,
थैंक यू सर आपका वंडरफुल सेशन के लिए। मेरा एक, अ, दो क्वेश्चंस है। फर्स्ट क्वेश्चन इज जो आपने युग परिवर्तन के बारे में बताया, अ, तो मैंने कुछ बुक्स पढ़ी हैं, जैसे श्रीमद् भागवतम है, ठीक है, तो मेरा ये अनुमान है कि मतलब आप उसको पूरी तरीके से नकार नहीं सकते। और इसे सूर्य सिद्धांत है, ठीक है, तो सूर्य सिद्धांत एक मतलब यूनिवर्स का जो आपका स्ट्रक्चर है उसके बारे में डिस्कशन है। तो उसके हिसाब से अभी का जो प्लानिटरी स्ट्रक्चर है, जो हमें बताया गया है कि अर्थ जो है वो रिवॉल्व करता है, पर सूर्य सिद्धांत और भा- श्रीमद् भागवतम के अनुसार जो है अर्थ एक डायमेंशन है, ना कि मतलब कोई प्लेनेट है। और जो युग का जो आपने twenty five thousand nine twenty या ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का कुछ बताया है, तो वो कैलकुलेशंस पूरे अलग हैं एज पर सूर्य सिद्धांत, जो हमारे स्क्रि- जो स्क्रिप्चर्स हैं उनके अ, अनुसार, जो वो मेल नहीं खाते। तो मतलब आपका मैं जब सुनता हूँ, सुन रहा था, अब आज पहली बार सुन रहा हूँ, हाँ, तो कंफ्यूजन होता है कि भाई क्या मतलब आप क्या बोल रहे हैं।
होता है।
मैं आपको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, जस्ट एक क्वेश्चन है ये।
It is very good. See, हर एक को अपनी consciousness के हिसाब से जो रेजोनेट करता है वो इंफॉर्मेशन उसके पास पहुंचेगी। तो मैंने तो भागवतम पढ़ी नहीं, इसलिए अगर मैंने पढ़ी होती तो शायद मैं को रिलेट कर पाता, तो मैं आपको कुछ ऐसा उत्तर दे पाता जो आप समझ सकते, लेकिन मैंने पढ़ी नहीं है तो मैं इस बारे में जान नहीं सकता। तो ये डिसीजन तो आपको लेना है कि वो उससे कोरिलेट हो रहा है कि नहीं हो रहा,
अच्छा।
है ना। मैं, मैं गीता को मानता हूँ, गीता ने मेरी बहुत हेल्प की और मैं अभी भी कभी कभी गीता को यूज करता हूँ। और मैंने सुना है कि महर्षि व्यास का ये अद्भुत ग्रंथ था, पहले जीने की कला गीता ने दी और मरने की कला भागवतम ने दी, ऐसा मैंने सुना है, लेकिन मुझे कभी पढ़ने का मौका नहीं मिला। और अब शायद मुझे जरूरत ना लगे, क्योंकि, क्योंकि मेरा एक मेरी consciousness का हिस्सा ये मानता है कि बहुत सारा मैनिपुलेशन है और आने वाले तीन सालों में जो मेरी एनर्जीज है उस मुझे एनर्जीज को बिल्कुल फोकस रखना है जिसकी मेरे लिए जरूरत है। लेकिन हर एक को अगर आपके लिए यूज कर फुल है तो आप उसको देख सकते हैं, को रिलेट कर सकते हैं। अगर आप बहुत डीप रिसर्च कर सकते हैं तो आप दोनों के बीच में शायद कोरिलेशन भी कोई फाइंड कर सकें।
अ, सर मेरा एक सेकंड क्वेश्चन सेकंड और लास्ट क्वेश्चन है कि मतलब जैसे मेरे बॉडी में कोई प्रॉब्लम है या पे जैसे मैं रेगुलर meditation करता हूँ आपके चैनल का वीडियो देख के, तो क्या मतलब उसमें क्या अ, मतलब कुछ हद तक सॉल्यूशन मिल पाएगा? और जैसे मैंने वैक्सीनेशन भी ले ली है, ठीक है, और मतलब मेरे ऑफिस में बोला गया कि आप एंटर नहीं कर सकते अगर ऑफिस में आपको आना है, अ, अगर आपको सैलरी चाहिए तो आपको मतलब वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट देना होगा।
नेचुरली बिल्कुल।
तो हमें मजबूरन लेना पड़ा क्योंकि हमारा घर चलता है उससे। तो उसके लिए कोई एंटीडोट के लिए कुछ हो कि कुछ उसका जो नेगेटिव इफेक्ट्स हटा पाए, तो क्या वो meditation से ही सब कुछ हो जाएगा?
meditation से सब कुछ पॉसिबल है, लेकिन meditation क्या हम उत, उतनी गहराई में कर पाते हैं? ये सिर्फ एक ये क्वेश्चन है कि पॉसिबल तो है लेकिन वो कठिन है, सब लोग नहीं कर पाते। तो उसके पहले जिसको हमारी consciousness एक्सेप्ट करती है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो consciousness के लिए कुछ तरीके हैं जिसमें आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। होम्योपैथी ने अपने तरीके विकसित किए, कुछ और तरीके भी विकसित हुए हैं, उससे आपकी फिजिकल बॉडी डिटॉक्स हो जाएगी, लेकिन जो ये DNA के अंदर है उसका डिटॉक्स करने का कोई भी तरीका नहीं है। मैं बहुत स्पष्ट कह रहा हूँ, मुझे नहीं पता है। फिजिकल बॉडी के लिए कर सकते हैं तो वो आपको हेल्प करेंगे आपकी consciousness को कि मैंने कोई चीज ली है, इससे आपकी consciousness थोड़ी सी तैयार हो जाएगी। और जो पहली मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि जो इसका वो वाला ट्रोयान हिस्सा था जो उसको एक टेक्नोलॉजी के थ्रू ह्यूमन को ज्यादा खराब परिस्थिति में लाना था, वो डिस्ट्रॉय हो गई है टेक्नोलॉजी, तो वो डर खत्म हो गया आपके ऊपर। तीसरा, आपको इससे हेल्प मिलेगी कि आने वाले समय में फिर वो अगर कहेंगे कि आपको सैलरी नहीं मिलेगी, हम आपके शरीर में एक चिप लगा रहे हैं ताकि आपकी एंट्रेंस और अटेंडेंस उससे मार्क हो, और वो चिप का आपको साइड इफेक्ट नहीं पता, जैसे इसका साइड इफेक्ट नहीं पता था, आप चाहते नहीं थे लेकिन मजबूर किया गया, आपने लगवा ली। उस चिप का आपको साइड इफेक्ट नहीं पता कि क्या उस चिप की जो फ्रीक्वेंसीज हैं वो आपके ब्रेन को कंट्रोल कर लेगी, क्या वो आपको डिप्रेशन में डाल देगी, क्या वो आपको ये सिग्नल भेजेगी आपके माइंड में कि सुसाइड कर लो और आप जंप कर लोगे, तो फिर आप वो चिप लगवाओगे कि नहीं लगवाओगे, ये प्रश्न फिर आएगा। क्यों? क्योंकि महाभारत होनी है, दो के बीच के बाद एक नया युग होना है, और जो कंट्रोलिंग पावर है वो इतनी आसानी से छोड़ना नहीं चाहती। तो ये जब ये प्रश्न आएगा तब ये प्रश्न का उत्तर आपको ढूंढना पड़ेगा। और जो meditation है इससे नेचुरली इससे बहुत फर्क पड़ेगा। सब कुछ consciousness के अंदर है। अगर आप अपनी consciousness को वहां तक रेज कर पाए तो इसका जीरो असर खत्म हो जाएगा। और जो, जो कोई भी वैक्सीनेशन है, ये वाली या इससे पहले वाली, ये लो फ्रीक्वेंसी पे असर डालती है। अगर आप अपनी फ्रीक्वेंसी को इसके बियॉन्ड कर लें तो सारे असर खत्म हो जाएंगे, मैं गारंटी करता हूं। अगर कर पाए, ये करने का काम आपका है।
तो सर आप
हम्म।
नहीं तो सर फ्रीक्वेंसी meditation से हम कैसे अपनी को मतलब हायर कर सकते हैं? आपके कौन मतलब वीडियो देख के जो meditation प्रैक्टिस कर सकते हैं तो उससे हो जाएगा?
एक तो मैप ऑफ consciousness है, ये फ्रीक्वेंसी है, आप जलन में रहते हैं, डर में रहते हैं, है ना, और सब कॉन्शियस माइंड पे अपने काम करना है। जब आप सब कॉन्शियस में जाते हैं, जो जो अपने वीक एरिया है उस एरिया से उन पे काम करें। और meditation में जब हम जाते हैं तो कुछ देर के लिए हम उस फ्रीक्वेंसी को टच कर लेते हैं। मान लो आपने समाधि हो गई, ट्वेंटी मिनट की हुई, दस मिनट की भी हो गई, तो दस मिनट के लिए आपकी जो consciousness है, जो अर्थ की consciousness है, उससे आप कट गए स्पेस और टाइम में। उस समय आप ऑटोमेटिकली उस फ्रीक्वेंसी में होते हैं, धीरे धीरे ये फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी। और आप जो काम, दो काम और कर सकते हैं, एक टाइमलाइन मेथड है, उस टाइमलाइन मेथड में डालें कि आज से एक साल बाद या आज से छह महीने बाद ये आपके लिए टॉपिक ही खत्म हो जाए कि वैक्सीनेशन हुई थी कभी, अर्थ पे इतना बड़ा चेंज है, वो आपके लिए हो जाएगा। टाइमलाइन मेथड यूज कर सकते हैं।
Thank you.
या थैंक यू वेरी मच.
अ, नमस्ते sir.
आप
Thank you sir for coming to this session sir. Sir question मेरा अ, दो है। एक तो आपके ये कोबरा वाले सीरीज में आपने जो गुड न्यूज़ दिया था कर्मास के बारे में, क्या ये सच है? अगर ऐसा है तो उम, और दूसरा आपके हिसाब से युग परिवर्तन न्यू एरा कब से आने वाला है? क्योंकि बहुत सारे बुक्स में बहुत जगह पे हर जगह ये डिफरेंट डिफरेंट क्लेम्स दिए गए।
बहुत जगह से इंफॉर्मेशन अलग अलग तरह से आती है तो कंफ्यूजन हो जाता है, राइट?
जी जी।
कोबरा ने तो सेकंड लास्ट इंटरव्यू में बताया, मैं इससे पहले एक साल से कह रहा हूं कि ये हमारे ऊपर चॉइस है, हम इसको माने या ना माने, क्योंकि युग परिवर्तन इस युग के लिए हमें इवॉल्व होने का जो स्लो, स्लो प्रोसेस था उसमें कर्म के सिद्धांत की जरूरत थी, नए वाले में वैसे ही नहीं है। अगर को-, को-, कोबरा ने ना किया होता तो भी जरूरत नहीं थी। लेकिन जो ये जो पहले भी क्वेश्चन था कि भागवतम हमारी हेल्प करेगी कि नहीं करेगी, या कुरान मानती है कि एक जजमेंट डे आएगा जब वो सारे हमारे कर्मों का हिसाब होगा, जो भी हमने करे हैं अच्छे या खराब, वो कब होगा? जब एक एक कब्र से सत्तर सत्तर हजार लाशें निकलेंगी, तब वो समय होगा। एक तो समय को उन्होंने बहुत लंबा कर दिया कि अभी कोई युग परिवर्तन की उम्मीद नहीं है। दूसरा, उन्होंने ये मान्यता दे दी कि युग कि आप री इनकारनेट नहीं होते, पुनर्जन्म नहीं होता। वास्तविकता में वो चाहे कुछ भी माने, सबका पुनर्जन्म होता है। और पुनर्जन्म ऐसे होता है, जब हम, जो अभी बात हुई थी 5D की, जब हम 4D में जाते हैं तो वहां पे एक होलोग्राफिक प्रोजेक्शन से हमारी मेमोरीज को प्रोजेक्ट किया जाता है। वहां पे एक झूठा एक सिस्टम है जिसमें वो कहते हैं ये आपके स्पिरिट गाइड हैं, ये आपको, ये आपके सोल को इवॉल्व करने के लिए आपकी हेल्प कर रहे हैं, ये आपके जीने का प्लान बना रहे हैं कि कैसे जल्दी आप मुक्त हो। तो वो बताएंगे आपने इसमें ये ये कर्म किए, ये ये काम आपने उतने अच्छे नहीं किए, अगर इसको अच्छे ढंग से कर पाते तो आप, आपने वहां पे बदला लेने की भावना आई, आपने ये गलत काम किया। उस होलोग्राफिक प्रोजेक्शन का जो सिस्टम है, कोबरा ने कहा कि वो डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। लेकिन फिर भी हमारी जो मान्यता, जैसे गाड़ी चल रही है, हमने इंजन बंद कर दिया तब भी थोड़ी देर चलती रहती है। तो ह्यूमैनिटी जो पुराने शास्त्रों पे, कुरान पे मान लो बेस्ड है, और वो कहेगी नहीं हमारे कुरान में तो ये लिखा है कि एक जजमेंट डे होगा तो तब होगा जब सत्तर सत्तर हजार मुर्दे निकलेंगे, तो वो कहेगी कौन है कोबरा, हम तो नहीं मानते। ऐसे ही आप सबके पास चॉइस है, मानो या ना मानो। लेकिन जब ये सिस्टम Event के बाद कम अपने आप खत्म हो जाएगा, आप अपने आप मान जाओगे। क्यों? क्योंकि वो लाइट आपको दिखा देगी। तब तक के लिए आपका समय, आप कौन जल्दी मानता है कौन देर से मानता है।
मेरी गुरु मुझसे जब से मैं उनको जानता हूं उसके बाद एक स्टेज आई जब उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर प्रवीण कोई कर्म नहीं है। मुझे बहुत अच्छा लगा और उन्होंने मुझे इसके लिए तैयार किया। और चेतना का जो ये कार्ड है, चेतना की जर्नी को नापा जा सकता है टेरेट के कार्ड से। चेतना की जर्नी के आधे हिस्से में ट्वेल्थ कार्ड के में वो उल्टा लटका हुआ है, वो इसी बात का प्रतीक है। समाज के हिसाब से, धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से और जो आप मानते हैं वो उलट जाता है। उस केस में वैसे भी कर लगना बंद हो जाता है धीरे धीरे। आई होप मैंने डिटेल में आंसर दिया है ताकि आप अच्छी तरह समझ सकें। और सेकंड क्वेश्चन आपका था कि मेरे हिसाब से कब तक हो पाएगा। पहले मैं डेट बताने में थोड़ा सा परहेज करता था, क्योंकि जब हम डेट बताते हैं तो हमारी consciousness उसके साथ फिक्स हो जाती है, वो रियलिटी को मैनिपुलेट करना शुरू कर देती है, तो Event बदल जाते हैं। लेकिन हम 2027 तक नए युग का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इस साल इस महीने एक जून एक जुलाई को जो ये पोटेंशियल है ये खुल चुका है। फेस्ड मैनर में हम वहां पे जा सकते हैं। तो हमारे पास चार साल का समय है अपने आप को पूरी तरह तैयार करने का। हाँ जी, नमस्ते जी, बोलिए।
आ, जी सर, जो बाकी अ, पहले तो मैं क्षमा मांग लेती हूँ अगर मैंने कोई अ, इस तरह का क्वेश्चन पूछा या फिर मेरे शब्द कुछ ऐसे लगे तो उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा। मैं पूछना चाहती हूँ कि
देखिए, कोई भी प्रश्न गलत नहीं होता, सिर्फ उत्तर गलत हो सकता है। प्रश्न तो आपका कैसा है <laughs>
<laughs> तो जी जी, बाकी जो डायमेंशन के जो लोग हैं, जैसे रा फ्रॉम सिक्स डायमेंशन से हैं, तो क्या वो भी थर्ड फोर्थ इस तरह के डायमेंशन से जाकर ऊपर गए हैं? और अ, उनका जो थर्ड डायमेंशन था और हमारा जो थर्ड डायमेंशन है, हमने जो सुना है अब तक वो ये है, आपके वीडियोस और DrNeruda का ये सब मैं जो सुन रही हूँ उसमें बताया जाता है कि हम लोग ट्रैप में हैं, यानी कि निगेटिव एनर्जी ने हम लोगों को ट्रैप करके रखा हुआ है और उन्होंने हमें कर्मा के बंधन और लाइक दिस इस साइकिल में डाल दिया। तो क्या उनका जो डायमेंशन था थर्ड डायमेंशन, वो थर्ड डायमेंशन डिफरेंट था हमारे थर्ड डायमेंशन से? और, और अगर ये डिफरेंस था और हम लोग ट्रैप में आ गए, हम पर निगेटिव एनर्जी ने हम पर कंट्रोल कर लिया और अभी भी वो कंट्रोल बनाए रखना चाहते हैं, तो जो ब्रह्मांड का मालिक कहें या उसे ईश्वर कहें या सत्य कहें, जो भी उसका नाम दें, उस तो हमारे प्रति, हमारे, हमारे प्रति दया ऐसी होनी चाहिए कि हम जब ट्रैप में निगेटिव एनर्जी में आ गए तो हमको उठा करके तो हमारे ऊपर दया करते हुए इस धरती का एक एक कण, एक एक जीवाणु, एक एक सेल कंप्लीटली उसमें चला जाना चाहिए फिफ्थ डायमेंशन में।
वो क्या कर रहा है? <laughs>
ये उनकी तरफ से कहते हैं ना, मैंने अगर किसी का कुछ चोरी कर लिया, भाई मुझे अगर अंदर से रियलाइजेशन हो गया कि भाई इन लोगों के साथ मैंने आपके साथ बहुत गलत कर दिया, तो मैं विद इंटरेस्ट आपका ये दे करके मैं आपसे क्षमा मांगू या फिर मैं इस तरह की बात करूँ, तो हम हमारे जो ईश्वर है, हमारा जो प्रकाश है, अगर हमारे साथ ये गलत हुआ है इस धरती पर, इस ग्रह पर, तो क्या हमें हमारे पूरे ग्रह को, मैं नहीं चाहती कि मैं अकेली ही फाइव फिफ्टी में चली जाऊं, मैं चाहती हूँ मेरे साथ ये पूरी पृथ्वी जो है वो फिफ्थ डायमेंशन की ओर चली जाए। तो मेरे इन दो सवालों के <laughs> जवाब मैं आपसे एक्सपेक्ट करती हूँ। और आपके अ, तीसरा, सॉरी फॉर इंटरप्शन, तीसरा ये कि आपका जो भी ग्रुप है।
ये बहुत लंबा दो, दो, दो करते हैं, मैं भूल जाऊंगा, मैं भूल जाऊंगा है ना, तो दो से करते हैं, इतनी देर में मैं भूल गया।
अच्छा अच्छा, यस यस।
यस, तो पहला तो ये है कि क्या रा भी इसी प्रोसेस के थ्रू गए हैं? रा की टीचिंग के हिसाब से इवोल्यूशन के प्रोसेस से वो भी गुजरे थे। क्या प्रोसेस सेम था? सेम मैं नहीं कह सकता, जैसे धरती पे आठ खरब लोग हैं, लेकिन जो इंडिविजुअल जर्नी है, मेरी यात्रा किसी और से नहीं मिलती, क्योंकि इवोल्यूशन के प्रोसेस में मुझे अपनी एनर्जी को जीरो से हंड्रेड लाना है, और ब्रह्मांड इतना डाइवर्सिफाइड है कि हर एक के लिए वो अनेक अनेक तरीके के उसने यत्न किए हुए हैं। जैसे एक मेरा छोटा सा अंगूठा है, इसका थंब डिप्रेशन आठ खरब में से किसी से नहीं मिलता, ऐसे ही मेरी जर्नी भी किसी और से नहीं मिलती। ऐसे ही हो सकता है कि उस समय की जो राह के समय की जब इवोल्यूशन हुआ था तो वो हमारी तरह हुआ था या नहीं, जरूरी नहीं है, मैं नहीं मानता कि हमारी तरह हुआ था। जो सेकंड क्वेश्चन है आपको बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जो रचयिता क्या कर रहा है, वो ऊपर बैठ के खाली हमारी जो हमारे संघर्ष को देख रहा है, उसके पास वो क्यों नहीं हेल्प कर रहा। अगर गाय भी सोचती हो कि ये इंसान जो है मुझे क्यों काटता है और हमारा रचयिता ऊपर क्या कर रहा है, क्यों नहीं वो बचाता, क्यों हमारा दूध निचोड़ के हमारे बच्चे के लिए दूध नहीं छोड़ते और सड़क पे हमें भूखा मरने के लिए छोड़ देते हैं, तो गाय को कभी उत्तर नहीं मिलेगा। वो ये प्रश्न पूछते पूछते सौ सदियां बीत जाएगी, लेकिन इसका उत्तर कभी नहीं आएगा, क्योंकि इसका उत्तर, इसके उत्तर में ही प्रश्न छुपा हुआ है। जो थर्ड डायमेंशन की duality, third dimension duality based है, इसमें दोनों सिरे हमारे अपने हैं, इसके थ्रू हम इवॉल्व होते हैं। इसके बियॉन्ड की में भी डुअलिटी के दोनों लक्षण हैं, लेकिन बहुत कम है। यहाँ पे दोनों एक्सट्रीम है, और जो ये जो एक्सट्रीम है ये हमारा ही क्रिएशन है। जिस दिन ये समझ में आएगा कि ये पिक्चर है, इस पिक्चर के हम डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और इस पिक्चर में रोल प्ले करते हैं। और मैं तो ऐसा भी कह सकता हूं कि जो डार्क है वो अपना काम बहुत अच्छी तरह कर रही है, वो मेरा काम कर रही है, हमारा काम कर रही है इस मिशन को, ताकि लोग जाग सकें, जाग के मुक्त हो सकें। वो हमारा काम परफेक्ट तरीके से कर रही है। मेरे प्रति, मेरे मन में उनके प्रति भी प्रेम है, क्योंकि वो हमारा काम कर रहे हैं, हमें जगाने में हेल्प कर रहे हैं। जब आप ये समझेंगी तो आपका ये प्रश्न खत्म हो जाएगा।
नहीं तो गाय की तरह सदियों पूछती रहेंगी कि वो भगवान क्या करता रहा। गाय, भैंस, बकरी, आप देखो भेड़ को पहाड़ों में पैदा होती है, उसके शरीर में जो उसको बचाने के लिए सर्दी से उसके बाल होते हैं, उसको ऐसे इंजेक्शन देते हैं ताकि उसके बाल जरूरत से ज्यादा हो गए, उसके शरीर में जुएं पड़ जाती हैं, कीड़े पड़ जाते हैं, सफर करती है गर्मी में। फिर जब सर्दी आती है तो उसके सारे बाल उस तरह से निकाल देते हैं, वो ठंड में सफर करती है, उसके बच्चे को मार के खा जाते हैं। वो भी तो ये प्रश्न पूछती होगी भगवान से कि इंसान ऐसा क्यों हो गया। जैसे इस जानवर के लिए हम हैं, ऐसे ही हमारे लिए डार्क फोर्स है, सब इवॉल्व हो रहे हैं।
यस सर, सो ये थ्री डायमेंशन का ही प्रश्न, थ्री डायमेंशन की बुद्धिमत्ता से लिया हुआ प्रश्न है। तो यहाँ पर एक दो चीज मेरे सामने खड़ी हो जाती है, क्या हम ट्रैप में हैं या फिर निगेटिव एनर्जी हमारे लिए अच्छा कर रही है। मतलब हम किस दृष्टिकोण से देखें। इधर जब हम ट्रैप सुनते हैं तो हम एक दूसरी तरह के भाव में आ जाते हैं, जब हम ये सुनते हैं कि अगर ये ठोकर ना मारते तो हम खड़े नहीं होते, तो हम इस भाव में आ जाते हैं।
Yes.
और अगर ऐसा है कि वो ठोकर भी मान लें, ट्रैप भी मान लें, तो ये माइंड अभी उस चीज में जगलिंग करता है और नहीं समझ में आता है उसमें, तो हम फिर सोचते हैं कि फिर हमें अगर थर्ड से फिफ्थ में जाना है तो फिर हम meditation करें या फिर हम अपने हार्ट चक्रा पे काम करें।
Yes. yes. Yes.
ग- यहाँ तक कि अभी जो बात चल रही है, सब सुनते हैं, सब ग्रंथ सुनते हैं, पढ़ते हैं, जानते हैं, ज्ञान सुनते हैं, लेकिन कभी-कभी थैंक यू की भी भावना नहीं आती। मतलब अपने आप में कई सारे कॉन्ट्राडिक्टरी चीजें खड़ी हो जाती है। जो हम सोचते हैं निगेटिव एनर्जी हमारी मनी को भी ट्रैप कर रहे हैं, हमारे ये भी ट्रैप कर रहे हैं, तो हमें एक अलग भाव में पहुंच जाते हैं। अरे फिर हम दूसरे भाव में आप बोल देते हैं कि आप ऐसा करना चाहिए। तो एक्चुअली
Yes. ये कंफ्यूजन इस, इस प्रोसेस का हिस्सा है, ये जागने के प्रोसेस का हिस्सा है ये कंफ्यूजन। कंफ्यूजन स्टेबिलिटी रखना। और मैं सिर्फ अगर मुझसे कोई पूछा जाता है कि कोई एक प्रैक्टिस बताएं, तो मैं वो प्रैक्टिस बताता हूँ जो लोगों को कम लगता है कि कम अच्छी बताई। श्री तेज जी ने पूछा था मंत्रों का जाप करें तो फायदा करेगा कि नहीं, मैं कहता हूँ कि बीच में रहें। बीच में जब हम रहते हैं तो ये, ये प्रश्न दोनों एक्सट्रीम के हैं और ये आना स्वाभाविक है, दोनों सही है कि डार्क ने हमें ट्रैप किया हुआ है, ये जानना, आने वाले समय के लिए जो वो और ट्रैप कर रहे हैं, चिप करेंगे, डिजिटल करेंसी लाएंगे, जानना। और ये भी सही है कि उनकी जगाने की वजह से हम जाग रहे हैं, ये गेम हमने बनाई है। हम चेस दो लोगों के बिना खेली नहीं जा सकती, और वो मैच क्या जो एक तरफा मैच हो, ये इतना सस्पेंसफुल मैच है कि ये ना पता लगे कौन जीतेगा आखिरी तक। उस जीत की खुशी जब हम एंजॉय करेंगे, इसलिए ये इतना कठिन मैच है। इससे कठिन मैच महाभारत कुछ भी नहीं थी इसके आगे, मैं आपको बता रहा हूं, जो 5000 साल पहले जिसका हम आज तक गुणगान करते हैं, वो तो एक हस्तिनापुर में भारत में हुई थी। इसको पूरी धरती पे एक Event हो रहा है, इतने बड़े Event का हिस्सा बनेंगे ये जब आप जानेंगे। और दोनों पार्टियां आपने खुद ऐसी बराबरी की चुनी कि आखिरी तक ये ना पता लगे कौन जीतेगा कौन हारेगा, फिर उस जीत का जश्न। दोनों ही सही हैं, दोनों अपनी अपनी जगह सही हैं, दोनों मान्यताएं। जब आपकी चेतना ऊपर उठेगी तब आप दूसरी मान्यता को एक्सेप्ट कर पाएंगे, तब तक कर नहीं पाएंगे, जितना भी थ्योरेटिकल बता दिया जाए।
तो मेरा एक लास्ट एक ये कि मैंने कहीं पढ़ा था कि संसार अकारण है, पर संसार में जो हो रहा है वो सब कारण से हो रहा है, मतलब वो सकारण है, संसार अकारण है मतलब ब्रह्मांड अकारण है। ये कहीं मैंने पढ़ा था, तो क्या आप इसको इससे इस आपकी नॉलेज से कनेक्ट करके एलोबरेट कर सकते
देखिए, अब आपने पढ़ा था तो आपको रेजोनेट करता है। संसार अकारण है और कारण भी है।
हैं?
मान लो कोई ये पूछे कि क्यों हो रहा है ये सब, है ना, ये हमारे जीने का पर्पस क्या है। हम हमेशा से जी रहे हैं, इसका कोई एंड नहीं है। हमारे, हमारी उत्पत्ति का और हमारा कभी अंत नहीं होगा। तो आपको ये पूछे इसका कारण क्या है? ईश्वर है, हम ईश्वर की संतान है, वो एक था, अनेक में विभक्त हो गया, अनेक एक्सपीरियंसेस कर रहा है, खरबों एक्सपीरियंस एक साथ कर रहा है। हम ईश्वर की संतान है, इस समय वो हमारे थ्रू धरती की मिजरी का एक्सपीरियंस कर रहा है। कोई बीमार है तो बीमारी का एक्सपीरियंस कर रहा है, और वो हमेशा था, हमेशा रहेगा, हमेशा एक्सपीरियंस करता रहेगा। थर्ड डायमेंशन के, फिफ्थ के, सिक्स के, एंड सो ऑन। लेकिन जब हम इसे कारण ढूँढने की कोशिश करते हैं तो हम थोड़ा थोड़ा कंफ्यूज भी हो सकते हैं। मेरे तो इतना ही समझ में आया, बाकी तो जहां पे आपने पढ़ा था आउट ऑफ कंटेक्स्ट कोई बात पूछी जाती है तो उसका जवाब देना थोड़ा कठिन होता है। उन्होंने किसी कॉन्टेक्स्ट में लिखी होगी, उस कॉन्टेक्स्ट के संदर्भ में अगर उसको पढ़ेंगे तो और क्लियर हो जाएगी। नमस्ते जी।
Thank you very much sir, आपका सेशन सुन के हमें बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसा लगता है कि चारों तरफ बहुत ही अच्छी एनर्जी फैल गई है और खुश हो जाते हैं उसको सुन के। अच्छा सर, मेरे दो क्वेश्चंस हैं। अ, एक क्वेश्चन मुझे ये पूछना है सर आपसे कि जो हमारा सोल प्लान होता है वो हमारे कर्मा पे बेस होता है सर?
इवॉल्व होने के लिए स्टेप बाय स्टेप इवॉल्व होते हैं, ये बात एक सही है। दूसरी बात ये भी सही है कि होलोग्राफिक प्रोजेक्शन से एक, एक षड्यंत्र भी है जिसमें हमें वो ट्रैप कर देते हैं कि देखो ये तुम्हारा सोल प्लान है, इस प्लान के हिसाब से हम तुम्हारे लिए ये परिस्थितियां धरती पे पैदा कर रहे हैं, इन परिस्थितियों में इन माँ बाप और इन परिवार में आपको हम जन्म दे देंगे, अगर आप चाहो तो आप उसको एक्सेप्ट कर लेते हो। तो दोनों ही बातें सही हैं।
तो सर जब आपने अभी हमें Great Awakening ग्रुप में अभी आप ज्वाइन किया है तो उसमें आपने हमें बताया अभी लेटेस्ट कि कर्मा की ग्रिड टूट गई है। इट मीन्स सर हमारा सोल प्लान, अ, वो सब अब हमें अपने हिसाब से अपने आप को चलाना होगा, अपनी एनर्जी के मतलब युग परिवर्तन के हिसाब से।
हम्म। जो हमें स्वधर्म, हाँ, अभी तो Event हुआ नहीं, Event तक सारे लोग मिक्स हैं, कुछ के लिए कर्म हट गए, कुछ के लिए नहीं हटे, कुछ के लिए बहुत सॉलिड है, हट ही नहीं सकते। ये सब जब होते होते जब Event होगा तो सारे system complete all together destroy हो जाएंगे, फिर एक नई शुरुआत हो जाएगी। उस नई शुरुआत में कर्म नहीं है। और तब जो सोल प्लान है, जैसे अकारण या कारण जो उन्होंने प्रश्न पूछा था, तब आपको कारण स्पष्ट हुआ जीने का। इसके बिना भी जिया जा सकता है। जरूरी नहीं है कि हम गलती करके सजा पा के सीखें और हमें हर चीज के लिए टॉफी दी जाए कि अच्छा काम करोगे तो आपको ये रिवॉर्ड मिलेगा, जरूरी नहीं है। तब हम उसके नए सिस्टम को अडॉप्ट करके नए सिस्टम के हिसाब से काम करेंगे।
यस सर, मैं धीरे धीरे थोड़े टाइम से ही अभी ये ऑब्जर्व कर रही हूँ कि अपने आप ही consciousness में चेंजेस आ रहे हैं, अपने आप ही वो।
नेचुरली, क्योंकि ये एनर्जी बहुत तेजी से आ रही है। सिर्फ आपको छोड़ना है और आप इवॉल्व हो जाओगे। सिर्फ बाधा है कि आप छोड़ते नहीं। जो लोग पुरानी कट्टर मानसिकता से जुड़े हुए हैं वो पुराना बदलने को नहीं तैयार है। कोई कुछ नहीं करेगा, सिर्फ अगर प्रतिरोध नहीं करेगा तो भी इवॉल्व हो जाएगा।
सर सेकंड सेकंड क्वेरी जो मैं आपके ग्रुप से, आपके सेशन से जान पा रही हूँ कि हमें हमारे जो भी फियर्स हैं, फियर्स क्या सर, हमारे जो रिचुअल्स, वो भी तो हम किसी फियर में ही कर रहे हैं सबके सब, तो उन सबको छोड़ के सर हमें हमें सिर्फ अपने हार्ट चक्रा पे काम करना है और उस तरीके से ही हम अपने आप की एनर्जी को, consciousness को इंक्रीज कर पाएंगे। वही ना सर कि हमें जो हम अपने रिचुअल्स हैं ये सब करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, वो सब चीजें नहीं, हमें सिर्फ अपने हार्ट को इवॉल्व करना है और अपने आप को अ, अपनी इवॉल्व करना है, यही ना सर?
और रिचुअल कर सकते हैं नहीं कर सकते ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अपने आप को इवोल्यूशन के रास्ते पे डाल दें। रिचुअल क्या है? किसी ने कहा कि कुर्बानी करो तो अल्लाह खुश होता है, वो आज भी वो सोचता है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूं। ऐसे ही आप सोचते हो कि जो आपके रिचुअल हैं वो आपके लिए अच्छे हैं। कोई कहता है कि मुंह पे मैं कपड़ा बांध के रखूंगा तो मेरे मुंह में मच्छर नहीं आएंगे, मैं जीव हत्या नहीं करता, वो, वो उसकी मान्यता है। इन मान्यताओं का इवोल्यूशन से कोई लेना देना नहीं है ज्यादा। इवोल्यूशन पे फोकस रखें, बाकी जब तक जो जैसा कर रहे हैं बिना रजिस्ट किए दूसरा कर रहा है करने दें। अपना जितनी आपकी चेतना स्वीकार करे वो जितना छोड़ सकते हैं उतना छोड़ दें। अल्टीमेटली आप देखेंगे कि बहुत कुछ जो था वो अच्छा था तो भी नए के लिए जरूरत नहीं है, और जो समय के साथ मैनिपुलेट हो गया उसकी वैसे ही जरूरत नहीं है। और सारे रिलीजन मैनिपुलेटेड हैं किसी ना किसी तरीके से, सारे के सारे। तो अपने रिलीजन के प्रति सर्वश्रेष्ठता का भाव ये फ्लेक्सिबल आपको बनाएगा। फ्लेक्सिबल बनाएगा तो डर खत्म हो जाएगा कि रिचुअल ना करें, या तो कई तो ऐसे ही डर जाएंगे, उनसे ये खाली कह दो। लोगों की मानसिकता देखो कि हम शाकाहारी हैं, हम मांस खाते हैं, लेकिन हम मंगलवार, शनिवार और बृहस्पतिवार को नहीं खाते जी, उस वो दिन किसी और भगवान के, उस दिन खाएंगे तो हमें पाप पड़ जाएगा। ऐसी मानसिकता से आप खुद उठें बस।
सर मेरा क्वेश्चन है like sir I am facing a lot of health issues like digestion problem and sir ना मतलब कुछ खाओ ना तो वीकनेस फील होती है और कुछ खा लो तो डाइजेशन प्रॉब्लम हो जाती है। ये how to cope with it, क्योंकि ये meditation में भी बहुत प्रॉब्लम्स कर रहा है बीच में।
देखिए, कुछ तो एनर्जीज इस समय डिफरेंट हैं, तो उस एनर्जीज के हिसाब से लोगों की बॉडी सटल होती जा रही है, सूक्ष्म होती जा रही है। तो वो जो स्थूल खाना पहले खाते थे उतना वो नहीं पचा सकते कुछ लोग। कुछ लोगों के कॉन्सेप्ट बहुत अजीब से हैं। मैं नेचुरोपैथी के एक सेंटर में गया तो पहला दिन था, तो सब लोग अपना अपना डायग्नोस बता रहे थे उनको क्या दिक्कत है। तो एक कहता है मुझे भूख नहीं लगती। तो उन्होंने पूछा ठीक है फिर आपकी डाइट क्या है? तो कहता है सुबह जो है बिल्कुल भूख नहीं लगती, बड़ी मुश्किल से मैं चार पराठे खाता हूँ।
है ना। उसका ये क्राइटेरिया है कि चार पराठे खाना उसको भूख नहीं लगती। सो ये उसकी मानसिकता है।
हम्म।
हम ऐसी मानसिकता से ग्रो अप हुए जिसमें हमें बताया गया कि जितना ज्यादा खाओगे उतनी ज्यादा ताकत आएगी। ये हमारी कंडीशनिंग का हिस्सा है। तो आप ये चेक करें कि आपको भूख जो नहीं लगती वो जेन्यून है या जो परिस्थितियाँ चेंज हो रही हैं उसकी वजह से हो सकता है कि आपकी बॉडी डाइजेस्ट ना कर रही हो। इसके अलावा भी ऐसा हो सकता है कि डाइजेस्टिव सिस्टम वीक हो किसी कारण से, उसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग किया जा सकता है बहुत आसानी से। और जो ये कॉम्बिनेशन है जो उसमें आप कहती हैं कि जब नहीं खाते हैं तो वीकनेस लगती है, इस पे भी काम किया जा सकता है थोड़ा समझ के। जब हम नहीं खाते तो हमारा शरीर डिटॉक्स करना शुरू करता है, उसमें चक्कर आते हैं या शरीर के अंदर जो अड़चने पैदा होती हैं उसको हम समझते हैं कि कमजोरी है। वो कमजोरी नहीं है, डिटॉक्स प्रोसेस है। तो कभी अगर ऐसा समय निकाल पाए जिसमें एक हफ्ते आप छुट्टी ले सकें, परिवार के साथ, बच्चों के साथ रेस्ट कर सकें, उस रेस्ट के प्रोसेस में फास्टिंग का अभ्यास करें तो वो जो डिटॉक्सिफिकेशन का सिस्टम एक बार निकल जाएगा, सब कुछ जो डिटॉक्स होना है एक बार हो जाएगा, तो आपको लगेगा ही नहीं कि आपको जरूरत है। और मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपके सामने बैठा हूं, मैंने थर्टी फाइव डेज सिर्फ पानी पिया है। और जो ये डॉक्टर कहते हैं कि आप पांच दिन पानी नहीं पियोगे तो मर जाओगे, किसी डॉक्टर को मुझे बुलाओ चैलेंज करके मैं पांच दिन निर्जला रहूंगा, हवा, सिर्फ हवा खाना, ड्राई फास्टिंग, ये सब पॉसिबल है। कॉन्सेप्ट हमारे माइंड के हैं। और consciousness अगर मानेगी कि ना खाने से ताकत कमजोरी आ रही है तो ऐसा आपको दिखेगा। जर्मनी में एक्सपेरिमेंट किया किसी को कि उनको सजा देनी थी तो उन्होंने उनके आंखें बंद कर दी और कहा कि आपकी हम नस काट रहे हैं। नस नहीं काटी, खाली गर्म पानी ऐसा हल्का सा गुनगुना पानी डाला जिससे ऐसा लगे कि नस से खून बह रहा है, उनकी डेथ हो गई। ये एक्सपेरिमेंटल है, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट है, consciousness के बियॉन्ड कुछ नहीं है। तो मान्यताओं को छोड़े, किसी तरीके से डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें अगर जरूरत है तो, और अगर खाना कम, भूख नहीं लगती तो भूख बढ़ भी जाएगी, और अगर सफिशिएंट लगती है तो और कम खाएं। कम खाना अच्छा है आने वाले आने वाले समय के लिए। सिर्फ इस कमजोरी का इलाज ढूंढ लेंगे आप डिटॉक्सी का।
या धन्यवाद प्रवीण जी, इतना अच्छा ज्ञान देने के लिए, बहुत अच्छा लगा। असल मेरा प्रश्न ये है कि आ, अभी जिस तरीके से हम जानते हैं कि not more than maybe around five percent people are probably in this path, on this path of meditation and spirituality, तो क्या हम अ, कह सकते हैं कि मैं जब भी Event आप जो बोल रहे हैं कि 2027 तक ये Event हो सकता है, तो क्या
Event 2025 तक, Event 2025 तक और नेक्स्ट लेवल की consciousness 2027 तक, दो साल में स्टेबिलिटी।
तो ये फिर सर चेंज ओवर कितने टाइम में होगा? Means you know people will get, तो is that people will not be able to sustain the life after this event, majority of the people?
They would, they would able to sustain hopefully. So let us see का क्या होगा, कोई एग्जैक्टली कहना मुश्किल है। अभी हमारे पास दो साल हैं, शायद दो सालों में एक्सपोनेंशियल चेंज हो जाए।
ओके।
सर, नवनीत का, नवनीत जी का क्वेश्चन ये था कि इत-, अभी hardly 5%, less than 5% are meditators are spirituality में, and other side is 95%. So we, can we beat them and bring the change? वो इनका क्वेश्चन था।
या तो कैसा हम इसमें
Vibration हायर होती है कि जो असर ज्यादा होता है, और जो ये है ये आने वाले समय में एक्सपोनेंशियल चेंज करेगी, तो हो सकता है, और नहीं होगा तो इस केस में अगर नहीं हुआ तो मरना को हमने जरूरत से ज्यादा महत्व दिया हुआ है। हम मर नहीं सकते, इम्पॉसिबल है, कोई भी नहीं मर सकता। हम पहले थे, फिर आ गए, फिर आ गए, फिर आ गए, ये वस्त्र बदलते रहे। उस केस में एक बार वस्त्र बदल जाएगा, है ना, वस्त्र बदल के आएँगे तो जो नया वस्त्र है वो बहुत स्ट्रांग होगा, उसके ऊपर कार्मिक कनेक्शन का बोझ नहीं होगा क्योंकि कार्मिक ग्रिड टूट गई है, कोई दिक्कत नहीं है। इतना महत्व नहीं देना है अपने को।
और सर अर्थ में कोई फिजिकल चेंजेस आएँगे क्या apart from this pole shifting जो आपने बताया? मीन्स बाकी जो स्ट्रक्चर है,
यस, नेचुरली जो हमारी consciousness है उसकी जितनी लिमिटेशन है उसके हिसाब से वो अर्थ को ऑब्जर्व करती है। consciousness उसको उतना ही देख पाती है। जैसे हमारी बैल है, बैल को कहते हैं कलर ब्लाइंड है, उसको कलर नहीं दिखते, उसकी आँखें हैं लेकिन वो देख नहीं पाता। ऐसे ही इस डायमेंशन में हम थोड़ा सा सुन पाते हैं, इतनी सी रेंज, इतनी सी हमारी कलर की रेंज, वो सब बदलेंगी तो यही अर्थ भी बदलेगी, इसकी फ्रीक्वेंसी भी बदलेगी और यही पेड़ आपको चमकते हुए दिखाई देंगे। इसके अंदर जो चमक है हम देख नहीं पा रहे हैं अभी, है तो सही, वो फिजिकल भी चेंज हो गया अर्थ के अंदर। पूरी अर्थ को जो हम लोगों ने इसका शोषण करके अपनी माँ का, जिससे हम पैदा हुए और जिसमें हम मरने के बाद जाते हैं, चाहे वो हमें जमीन में गाड़ दिया जाए, चाहे हमारी राख हो, उसको हम उसके अंदर अर्थ के अंदर जाके हम, अ, एक्सप्लोशन करते हैं, न्यूक्लियर वेपन टेस्ट करते हैं, उसके चिथड़े उड़ते हैं, तो वो सारी रिस्टोर हो जाएगी। जब वो रिस्टोर, अभी एक तरह से वो जर्जर है, बूढ़ी है, बीमार है, कमजोर है, जब ये रीगेन करेगी mother Earth, तब आप इसकी ब्यूटी को देखोगे, वो उसका फिजिकल परिवर्तन आप कह सकते हो।
धन्यवाद, धन्यवाद।
Thank you sir.
Okay, अ, मैं पूछना चाहता था कि जैसा आपने कहा था कि अ, आ, आगे Event के बाद और युग परिवर्तन के बाद हमारे Freewill पे डिपेंड करेगा कि हमें 5D में जाना है कि 3D में जाके मटेरियलिस्टिक लाइफ फिर से जीनी है। तो अगर फिर से हमें अगर 3D में गए कोई तो फिर उनको चांस मिलेगा फिर से 5D में जाने का, ऐसा कुछ रहेगा?
नेचुरली मिलेगा, प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा, फिर चांस मिलेगा, नई साइकिल में फिर आएँगे। ये प्रोसेस कंटिन्यू है, बस एक साइकिल में ट्रैप हो जाएँगे।
और फिर उनके लिए भी
इसका मतलब ये है कि आप एक टाइम के लूप में फंस जाएँगे, एक टाइम का लूप जो आपको नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी कभी देगा, डेफिनेटली देगा।
ओके, और उनके लिए भी फिर कर्मास वगैरह ये करेंगे, अफेक्ट करेंगे उधर जाके।
हर डायमेंशन की रियलिटी ऐसी ही रहेगी जैसी अब है। कर्मा, गरीबी, कमजोरी, छोटा सा जीवन, परेशानी, लेकिन उसके थ्रू जीवन का मजा भी है, रंग बिरंगी पिक्चर उनके लिए ऐसी चलेगी।
ओ, हाँ वही।
और सिर्फ एक डर है जिसके बारे में मुझे नहीं पता, जबकि मुझे लगता है कि इम्पॉसिबल है। DrNeruda ने बताया कि अगर वो इस बार चिप के थ्रू ट्रैप हो गए तो वो कितने लंबे समय तक फंसे रहेंगे, या उन्होंने कहा कि इसका कोई हल नहीं है। अगर वो चिप के थ्रू ह्यूमन 3.0 बन गया, जिसमें चिप के थ्रू उनके माइंड को कंट्रोल कर लिया, DrNeruda ने अभी कहा है कि तब इसका कोई हल नहीं निकलेगा।
मत
मैं ऐसा नहीं मानता। मैं DrNeruda बहुत ज्ञानी हैं और मैं समझता हूं उन्होंने दुनिया, उन्होंने जिस, जिस डायमेंशन से उत्तर दे रहे हैं वो सही होगा। फिर भी मैं मानता हूं कि ईश्वर के प्लान में ऐसा नहीं हो सकता, कभी ना कभी वो भी मुक्त होंगे।
ओके, तो फिर उनके लिए भी फिर ये छब्बीस हजार लाइफ साइकिल चालू ही रहेगा।
DrNeruda ने कहा कि अगर वो चिप के थ्रू कंट्रोल हो गए तो 26,000 भी नहीं, फॉर एवर। लेकिन
ओके ओके।
सर, अ, मेरा प्रश्न है कि आपको सुनकर मुझे बड़ा अच्छा लगता है और कई सारे प्रश्न के उत्तर मिलते जा रहे हैं, पर एक प्रश्न है, जैसे हम अपनी अभी वाइब्रेशंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ट्रांसफॉर्मेशन भी करने की कोशिश कर रहे हैं, पर यहाँ से जो shift होगा हमारा 5D shift होगा, तो जैसे मैंने श्री युक्तेश्वर जी की बुक में पढ़ा था कि यहाँ से अब कलयुग से हम द्वापर में जाएंगे, तो <laughs> द्वापर में भी कुछ तो इतना मा-, वहां पे भी इतना लड़ाई झगड़े थे, इतना कुछ था अम, द्वापर में कृष्ण जी के उसमें कि वो खुद ही उनको जन्म लेते ही उनको भगाना पड़ा था। तो हम किस युग में जाएंगे, मतलब वो एक बेटर युग होगा।
यस, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अक्सर लोग ये, आपने पहली बात तो पहला में थी जितने बार पूछा गया सबने कहा कि क्या हम कलयुग से सतयुग की ओर जा रहे हैं। पहला कोई इंसान मिला जिसने कहा कि हम कलयुग से द्वापर की ओर जा रहे हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि जो साइकिल है सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, फिर यहां से स्टार्ट होती है कलयुग से द्वापर, त्रेता, फिर सतयुग। तो जो लोग सोचते थे कि हम सीधे सतयुग में जा रहे हैं, वो पहले ही उनका मिसकॉन्सेप्शन था। आपने द्वापर की बात की, बहुत अच्छा लगा। दूसरी बात श्री युक्तेश्वर जी के बारे में जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मैं, मुझे शायद याद नहीं है, बहुत पहले मैंने पढ़ा था, उन्होंने कहा हम ऑलरेडी द्वापर में हैं। उन्होंने ये नहीं कहा हम कलयुग से द्वापर में जा रहे हैं, उन्होंने कहा कि हम ऑलरेडी द्वापर में हैं। और वो जो एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन थी उसको टेस्ट करने के लिए कलकत्ता के पास से उड़ीसा में आए। उस समय उड़ीसा में कोई बहुत फेमस एस्ट्रोनॉमर थे जिनसे वो डिस्कस करना चाहते थे, लेकिन वो उनसे मिल नहीं पाए। उस समय का समय, ट्रेन नहीं थी, शिप में बैठ के वहां से आए, तब उनसे मिल नहीं पाए, वो उसको करेक्शन करना चाहते थे। उन्होंने जो ये बात कही, इस बात का सिद्धांत ये था कि हम बेटर में जा रहे हैं, हम ऑलरेडी द्वापर में हैं, हम और बेटर में जा रहे हैं। तो वो ये कहना चाहते थे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होंगे और कई फैसिलिटीज होंगी और एक ऐसा समय आएगा जब हम अपनी consciousness को जंप कर पाएंगे। 1800 के समय की consciousness में वो उतना बता सके जितना कोई समझ सके। 200 साल पहले अगर किसी को ये कहना कि एक ऐसा परिवर्तन आने वाला है तो consciousness एक्सेप्ट नहीं कर पाती। आज से 20 साल पहले 2019 में मैं कहता था तो कोई नहीं सुनता था, 20 साल पहले कोई नहीं सुनता था, और 200 साल पहले के समय के हिसाब से तो उन्होंने उस भाषा में कहा। गुरु का यही काम थोड़ा सा कठिन भी होता है कि उस भाषा को यूज कर पाना कि लोग समझ पाए। उसका ये नहीं काम है कि मैं अपना ज्ञान थोप दूं, उसका काम है कि उस तरह कहूं कि जितना बीज पड़ जाए। तो मैं समझता हूं वो यही कहना चाहते थे, युग परिवर्तन हो रहा है और द्वापर सतयुग ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अच्छा समय आ रहा है, ये वो कहना चाहते थे।